हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
हेलो, नमस्कार जयंत। टॉपिक है प्रशासनिक aptitude, administrative aptitude का। तो क्वेश्चन आंसर के माध्यम से करें करेंगे। क्वेश्चन आंसर के माध्यम से सब कवर कर करने के करेंगे। सब टॉपिक कल क्वेश्चन लाए हैं सभी टॉपिक से संबंधित administrative aptitude का, तो सब कवर हो जाएगा। क्वेश्चन थोड़े ज़्यादा हैं लेकिन थोड़ा जल्दी में कराएंगे तो जल्दी हो जाएगा, तेज़ कराएंगे इसलिए जल्दी हो जाएगा। क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन है, हॉस्टल में नए छात्रों की अचानक प्रवेश के साथ उनके समतल एकीकरण सुनिश्चित करने के लिए निम्नलिखित में से सबसे उपयुक्त कदम क्या होगा? ऑप्शन ए है प्रत्येक नए छात्र को मौजूदा छात्रों में से एक मार्गदर्शक सौंपना। बी है प्रत्येक सप्ताह के लिए नए छात्रों के सामान्य क्षेत्रों तक पहुंच को सीमित करना। सी है उनके लिए महीने में एक बार मूल प्रवृत्ति आयोजित करना। और डी है एक निश्चित अवधि के लिए छात्रों को मौजूदा छात्रों से अलग रखना। एक निश्चित अवधि के लिए अलग तो नहीं रख सकते हैं, उनके लिए महीने में एक बार मूल प्रवृत्ति महीने में एक बार करने से क्या होगा? पहले सप्ताह के लिए नए छात्रों के सामान्य क्षेत्रों तक पहुंच को सीमित नहीं कर सकते, तो प्रत्येक छात्र को मौजूदा छात्रों से एक मार्गदर्शन मार्गदर्शक सौंप देंगे ताकि जो पुराने छात्र हैं उनके साथ घुल मिल जाएं। रात में हॉस्टल की राहदारी में तकरीर करते समय आप एक छात्र को रोते हुए देखते हैं, आपकी पहली प्रतिक्रिया क्या होगी? रात में अपने कमरे से बाहर होने के लिए छात्र को फटकारेंगे? नहीं भाई, फटकारें नहीं। छात्र से पूछें कि क्या उन्हें सहायता या बातचीत के लिए किसी की ज़रूरत है, ये पूछ सकते हैं। आगे देखते हैं, कर्फ्यू तोड़ने के लिए स्कूल प्रशासन की छात्र को सूचना दें। छात्र की अनदेखी करें, अनदेखी तो नहीं कर सकते, तो छात्र से पूछना सबसे ज़रूरी है। क्या पता उसका कौन सा रीज़न है, किस रीज़न की वजह से वो रो रहा है। एक हॉस्टल एक बड़े छात्र जनसंख्या के लिए भोजन सेवाओं को प्रभावी ढंग से कैसे प्रबंधित कर सकता है? ऑप्शन है ए है प्रक्रिया सरल करने के लिए भोजन विकल्पों की संख्या कम करना। बी है भोजन आरक्षण प्रणाली और क्रमिक भोजन समय को लागू करना। सी है छात्रों को हॉस्टल किचन में अपना खाना बनाने की अनुमति देना। और डी है भोजन के लिए केवल बाहरी खाने के विक्रेताओं पर निर्भर रहना। बाहरी खाने के विक्रेताओं पर निर्भर तो नहीं रह सकते, छात्रों को खाना बनाने के लिए नहीं कह सकते कि अपना अपना भोजन बना के खाओ, ऐसा तो नहीं बोल सकते ना। भोजन आरक्षण प्रणाली और क्रांतिक भोजन समय को लागू करना। और पहला है प्रक्रिया सरल करने के लिए भोजन विकल्पों की संख्या कम करना। विकल्पों की संख्या तो कम कर, कर नहीं देंगे ना, पता चला कि सब्जी रोटी और दाल चावल सब कुछ बनना है, आप कहें कि नहीं नहीं सिर्फ अब चावल दाल ही बनेगा, सब्जी रोटी नहीं बनेगा, तो ऐसा नहीं कर सकते। तो बी विकल्प सही होगा, भोजन आरक्षण प्रणाली और क्रमिक भोजन समय को लागू करना।
प्रभावी छात्रावास प्रशासन में सावधानी पूर्वक योजना शामिल है। यह है केवल निवासियों के शैक्षणिक पाठ्यक्रम की, बी है केवल छात्रावास सुविधाओं के रखरखाव और आवंटन की, यह सुरक्षा रखरखाव संसाधनों का आवंटन और सकारात्मक रहने और सीखने का वातावरण निर्माण, डी है केवल छात्रावास निवासियों के लिए सह शैक्षणिक गतिविधियाँ। तो केवल निवासियों के लिए तो ये सही नहीं है। छात्रावास पर सावधानी सावधानी बरतने की ज़रूरत स्टाफ के साथ भी है, केवल निवासियों के साथ नहीं। केवल छात्रावास सुविधाओं के रखरखाव आवंटन के लिए नहीं, सुरक्षा रखरखाव संसाधनों का आवंटन और सकारात्मक रहने और सीखने का वातावरण निर्माण करना इसके लिए जरूरी है। नेक्स्ट है, हॉस्टल के बड़ी संख्या में छात्रों के साथ प्रभावी संवाद सुनिश्चित करने के लिए अधीक्षक को प्राथमिकता देनी चाहिए। अधीक्षक को किस बात की प्राथमिकता देनी चाहिए? ये है अक्सर टाउन हॉल बैठकें आयोजित करना, बी है एक आकार सभी को फिट होने वाले संवाद दृष्टिकोण का उपयोग करना, सी है प्रत्येक संवाद को व्यक्तिगत रूप से छात्रों के लिए अनुकूलित करना, और डी है डिजिटल संवाद उपकरण और मंचों को लागू करना। सही सबसे सटीक आंसर होगा कि डिजिटल उपकरण, संवाद और मंचों को लागू करना, क्योंकि प्रभावी संवाद है ना तो डिजिटल के माध्यम से ज़्यादा संवाद हो सकता है। कई छात्र निरंतर अकादमिक रूप से कम प्रदर्शन कर रहे हैं। वे जिक्र करते हैं कि हॉस्टल का माहौल अध्ययन के लिए अनुकूल नहीं है। आप इस चिंता का समाधान कैसे करेंगे, सामना कैसे करेंगे? ऑप्शन ए है सुझाव दें कि वे बाहरी पुस्तकालय अध्ययन केंद्र खोजें। भाई हॉस्टल किस लिए है अगर वो बाहरी खोजेंगे तो। विशिष्ट समस्याओं को समझने और समाधान खोजने के लिए फोकस समूह आयोजित करें। नेक्स्ट देखते हैं, मान लें कि यह एक बहाना है। अरे ऐसे कैसे मान लेंगे? निरंतर कम प्रदर्शन करने वाले छात्रों के लिए अकादमिक निष्कासन की सिफारिश करें। तो अकादमिक निष्कासन की सिफारिश नहीं कर सकते। बी आंसर सही है, विशिष्ट समस्याओं को समझने और समाधान खोजने के लिए फोकस समूह आयोजित करना चाहिए, जिससे कि उस समस्या का समाधान ढूंढा जा सके। नेक्स्ट है, छात्रावासों की शून्य सहनशीलता नीति को क्या शाम के क्या शामिल है, क्या शामिल नहीं है? छात्रावासों की शून्य सहनशीलता नीति में क्या शामिल नहीं है? ए है बदनामी और उत्पीड़न, बी है यौन उत्पीड़न और हमला, सी है मादक द्रव्यों का सेवन, और डी है नैतिकता एवं सदाचार। नैतिकता एवं सदाचार तो शामिल ही है, तो शामिल नहीं है पूछ रहा है, तो ऑप्शन डी ही सही हो जाएगा, जो शामिल नहीं कि जो अच्छा है।
वार्डन को निम्नलिखित में से किस नियम से अच्छी तरह से परिचित होना अनिवार्य है? ऑप्शन ए है राष्ट्रीय खेल दिशा निर्देश, बी है छात्रावास भवन निर्माण मानदंड, सी माननीय पंचायती राज कानून और डी है छात्रावास नीतियां और दिशा निर्देश। राष्ट्रीय खेल दिशा निर्देश नहीं भी उसे आता होगा तो कोई बात नहीं। छात्रावास भवन निर्माण मानदंड, वो भवन निर्माण इंजीनियर तो है नहीं। स्थानीय पंचायती राज का कानून नहीं भी आता होगा कोई बात नहीं, लेकिन छात्रावास की नीतियां और दिशा निर्देश उन्हें आना चाहिए तभी। छात्र नेक्स्ट है, छात्रावास में बड़ी संख्या में छात्रों को प्रतिबंधित सॉरी छात्रों को प्रबंधित करने का एक महत्वपूर्ण पहलू क्या है? ऑप्शन ए है प्रत्येक छात्र की जरूरतों पर ध्यान केंद्रित करना, बी है छात्रों की आराम की तुलना में अनुशासन को प्राथमिकता देना, सी कुल समूह प्रबंधन के साथ व्यक्तिगत ध्यान को संतुलित करना और डी है प्रदान की जाने वाली सेवाओं की विविधता को कम करना। सही ऑप्शन होगा कुल समूह प्रबंधन के साथ व्यक्तिगत ध्यान को संतुलित करना, यही प्रबंधित प्रबंधित करने का एक महत्वपूर्ण पहलू होगा। प्रत्येक छात्र की जरूरतों पर ध्यान केंद्रित करना ये भी सही है, प्रत्येक छात्र की जरूरतों पर ध्यान केंद्रित करना होगा, ऑप्शन सही से सब सही है। छात्रावास के आरंभ की तुलना में अनुशासन को प्राथमिकता देना ये भी सही है, और प्रदान की जाने वाले सेवाओं की विविधता को कम करना, विविधता को कम करना ये तो कहीं सही नहीं हो सकता। बाकी ये दोनों भी सही हैं, लेकिन सबसे सटीक ज्यादा सही कुल समूह प्रबंधन के साथ व्यक्तिगत ध्यान को संतुलित करना, यानी कि व्यक्तिगत ध्यान को भी और कुल ध्यान को भी दोनों को संतुलित करके रखा जाना। नेक्स्ट है, छात्रावास में बड़ी संख्या में छात्रों को प्रबंधित करने से प्रमुख चुनौती क्या है? ऑप्शन ए है स्थिर और निष्पक्ष नियम प्रवृत्ति सुनिश्चित करना, बी है मनोरंजन गतिविधियों का आयोजन करना, सी है छात्र पसंद के आधार पर कक्ष आवंटित करना और डी है प्रत्येक छात्र की भोजन पसंद को संचालित करना। मनोरंजन गतिविधियों का आयोजन करना कुछ हद तक सही है, लेकिन छात्र पसंद के आधार पर कक्ष का आवंटन तो नहीं किया जा सकता है, नहीं तो छात्र तो कहेंगे कि हमारे उस लड़की के सामने वाला रूम हमको दे दो, <laughs> तो ऐसा भी कह सकते हैं। छात्र छात्र का क्या है, प्रत्येक छात्र की भोजन पसंद की संचित करना। अब प्रत्येक छात्र भोज की भोजन के अनुसार कहेंगे तो अगर नॉनवेज खाता होगा तो कहोगा कि हमको रोज मुर्गा चाहिए, <laughs> कहाँ से कर देंगे, तो उसके पसंद के अनुसार नहीं कह सकता है। तो मनोरंजन गतिविधियों का आयोजन करना ये कुछ हद तक ठीक है, लेकिन बड़ी संख्या में छात्रों को प्रबंधित करने का प्रमुख चुनौती है कि स्थिर और निष्पक्ष नियम प्रवृत्ति सुनिश्चित करना। ये दोनों सही है, लेकिन सबसे ज्यादा बेटर है ए, स्थिर और निष्पक्ष नियम प्रवृत्त करना।
नेक्स्ट है, एक छात्र तीन रातों से छात्रावास से अनुपस्थित है, बिना सूचना दिए, कोई बिना सूचना दिए अनुपस्थित है, सर्वोत्तम कार्रवाई क्या होगी? ऑप्शन ए है, जांच किए बिना अनुशासनिक कार्रवाई लें। बी है, एक और सप्ताह की प्रतीक्षा करें। डी है, उनके स्थान के बारे में अन्य छात्रों से पूछें। और डी है माता पिता को तुरंत सूचित करें। एक और सप्ताह का इंतजार तो नहीं कर सकते हैं, उनके स्थान के बारे में अन्य छात्रों से पूछे, अन्य छात्रों को क्या पता जब वहाँ है ही नहीं, जब हॉस्टल में यही बोल ही रहा है कि हॉस्टल से अनुपस्थित है, जब हॉस्टल में ही नहीं है तो अन्य छात्र क्या बताएं। जांच किए बिना, अब जांच किए बिना कोई कार्रवाई करेंगे, अनुशासनिक कार्रवाई कर लेंगे तो ये तो गलत ही होगा। तो नेक्स्ट है, माता पिता को तो बता ही दें, सूचित ही कर दें इस प्रकार की समस्याएं हैं, और उसके बाद उस पर जांच उच करें। एक छात्रावासी बार बार कर्फ्यू तोड़ चुका है, इसे संबोधित करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? इसे संबोधित करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? यह है, उनके व्यवहार के कारण समझने और चर्चा करने के लिए छात्र को एक निजी बैठक के लिए बुलाएं। बी है, स्थिति को अनदेखा कर दें। सी है, छात्र को तुरंत छात्रावास से निकाल दें। और डी है, एक सामान्य बैठक के दौरान सभी छात्रों के साथ मामले पर विचार विमर्श करें। तो स्थिति को अनदेखा तो नहीं कर सकते, छात्र को बिना तुरंत निकाल भी नहीं सकते। एक सामान्य बैठक के दौरान सभी छात्रों के साथ मामले पर विचार विमर्श करने की कोई मतलब है नहीं, क्योंकि एक बच्चा है, एक ही छात्रावासी है ना, सीधा सब बोला एक छात्रावासी बार बार कर्फ्यू तोड़ता है, तो एक ही से संपर्क कर लो, उसी के साथ बैठक कर लो। उनके व्यवहार के कारण समझने और चर्चा करने के लिए छात्र को एक निजी बैठक के साथ बुला लें और संपर्क कर लें कि भाई ऐसा क्यों कर रहा है, हॉस्टल से बाहर जाना है क्या तुमको। नेक्स्ट है, एक छात्रावास वार्डन छात्रावास के निवासियों और आसपास के समुदाय में उनके पड़ोसियों के बीच विवादों को कैसे संभाल सकता है? एक छात्रावास वार्डन छात्रावास के निवासियों और आसपास के समुदाय में उनके आसपास के हॉस्टल के आसपास के जो बाहर होते हैं पड़ोसियों के बीच विवादों को कैसे संभाल सकता है? ऑप्शन ए है, विवादों को नज़रअंदाज करना और यह मान लेना कि अपने आप सुलझ जाएगा। भाई अपने आप कैसे सुलझ जाएगा, नज़रअंदाज करना तो कभी भी सही नहीं हो सकता। छात्रावास के अधिकार का दावा करने के लिए शत्रुता और टकराव को प्रोत्साहित करना, किसी के साथ शत्रुता करना, किसी के साथ टकराव करना, अब इसके लिए रोका तो जा सकता है लेकिन प्रोत्साहित नहीं कर सकते। प्रोत्साहित करना तो गलत है ना। प्रोत्साहित करने का मतलब कि बच्चा खुद ही झगड़ा करके आया है और आ रहा है तो हॉस्टल मालिक बोल रहा है, hostel warden बोले मार मार साले को आ रहे मार, <laughs> तो ये तो गलत बात है ना। नेक्स्ट है, शामिल पक्षों के बीच मध्यस्थता करना और सौहार्दपूर्ण समाधान ढूंढना, ये सही है। स्थिति की जांच के किए बिना, अब जांच किए बिना निवासियों को दोषी ठहराना, ऐसे कैसे, बिना जांच के किसी को दोषी कैसे ठहरा सकते हैं? तो ऑप्शन सी सही है।
नेक्स्ट है, छात्र व्यवहार के प्रबंधन में अनुशासन और दंड के बीच अंतर, मुख्यतः अंतर क्या है? मुख्यतः अंतर क्या है? ऑप्शन ए है, अनुशासन परिणामों पर ध्यान केंद्रित करता है, जबकि सजा मार्गदर्शन पर ज़ोर देती है। छात्र व्यवहार के प्रबंधन में अनुशासन और दंड के बीच अंतर, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अनुशासन और दंड, इन दोनों के बीच अंतर क्या है? ऑप्शन ए है, अनुशासन परिणामों पर ध्यान केंद्रित करता है, जबकि दंड या सजा मार्गदर्शन पर ज़ोर देती है। बी है, अनुशासन का उद्देश्य सकारात्मक सीखने का माहौल बनाती है, जबकि सजा का उद्देश्य प्रतिशोध है। सी है, अनुशासन में एक सक्रिय दृष्टिकोण शामिल है, जबकि सजा प्रतिक्रियाशील है। और डी है, अनुशासन उदार है, जबकि सजा सख्त है, जबकि सजा सख्त है। अनुशासन उदार है, जबकि सजा सख्त है। गारंटी नहीं कि सजा सख्त ही होगी। ऑप्शन ए है, अनुशासन परिणामों पर ध्यान केंद्रित करता है और जबकि सजा मार्गदर्शन पर ज़ोर देता है। अब सजा मार्गदर्शन पर ही क्यों ज़ोर दे क्यों देता है? अनुशासन का उद्देश्य सकारात्मक सीखने का माहौल बनाना है, जबकि सजा का उद्देश्य प्रतिशोध है। एक प्रकार से सभी सही है, लेकिन सबसे ज़्यादा, सबसे अच्छा है अनुशासन में एक सक्रिय दृष्टिकोण शामिल है, जबकि सजा प्रतिक्रियाशील है। प्रतिक्रियाशील है कि कोई गलती करेंगे तो भी तो ही सजा मिलेगी, सही काम करेंगे तो सजा तो नहीं मिलेगी, तो प्रतिक्रियाशील है। नेक्स्ट है, एक बड़े emrs छात्रावास में एक छात्रावास वार्डन सभी छात्रों का महत्वपूर्ण जानकारी प्रभावी ढंग से कैसे बता सकता है? एक छात्रावास वार्डन सभी छात्रों का महत्वपूर्ण जानकारी प्रभावी ढंग से कैसे बताएगा? ऑप्शन ए है, केवल मौखिक घोषणाओं पर निर्भर रहेगा। बी है, एक केंद्रीकृत नोटिस बोर्ड का उपयोग करेगा। सी है, प्रत्येक छात्र को व्यक्तिगत पाठ संदेश भेजना। और डी है, अनिवार्य दैनिक बैठकें आयोजित करना। एक केंद्रीकृत नोटिस बोर्ड का उपयोग करना हो ज़रूरी है, क्योंकि मौखिक घोषणा करेगा, पता नहीं कौन सुना कौन नहीं, कौन रूम में है कौन कहाँ है, तो कैसे होगा, सभी के पास पहुंच नहीं पाएगी सूचना। प्रत्येक छात्र को व्यक्तिगत पाठ संदेश तो कर नहीं सकता, कितने छात्र हैं तो अनिवार्य दैनिक बैठकें आयोजित तो कर नहीं सकता, रोज रोज मीटिंग तो बुला नहीं सकता बच्चों की। तो एक केंद्रीकृत नोटिस बोर्ड उपयोग कर सकता है और जो भी महत्वपूर्ण नोटिस होगा नोटिस बोर्ड पर चिपका देगा, बच्चे देखते रहेंगे, सबको पता होगा कि हाँ नोटिस बोर्ड आता है, नोटिस आता है। ये हमारे छात्रावास में एक वार्डन किस प्रकार छात्रों के बीच नेतृत्व कौशल को बढ़ावा दे सकता है? ऑप्शन ए है, छात्रों को नेतृत्व की भूमिका निभाने से हतोत्साहित करना। बी है, केवल शैक्षणिक रूप से सफल छात्रों को नेता बनने की अनुमति देना। सी है, छात्रों को नेतृत्व की जिम्मेदारियां निभाने के अवसर प्रदान करना। और डी है, छात्र गतिविधियों पर संख्या नियंत्रण लगातार लगाकर।
छात्रों को नेतृत्व की भूमिका निभाने से हतोत्साहित तो नहीं कर सकते। किसी के अंदर लीडरशिप डेवलप हो रहा है तो उसको हम हतोत्साहित नहीं कर सकते हैं ना। केवल शैक्षणिक रूप से सफल छात्रों को नेता बनने के, केवल शैक्षणिक रूप से तो नहीं कह सकते हम। छात्र गतिविधियों पर सख्त नियंत्रण लगाकर, सख्त नियंत्रण भी नहीं लगा सकते, तो सही क्वेश्चन होगा, सही आंसर होगा छात्र को नेतृत्व की जिम्मेदारियां निभाने का अवसर प्रदान करेंगे, जो भी निभाना चाहता है उसे अवसर देंगे, सब सबको समान अवसर देंगे। एक स्थिति दी गई है, आप emrs के छात्रावास वार्डन हैं और स्कूल द्वारा एक आगामी सांस्कृतिक उत्सव आयोजित किया जा रहा है। कई छात्र भाग लेना चाहते हैं लेकिन यह उनके अध्ययन के घंटों से मेल खाता है, यानी कि जब उनका पढ़ने का टाइम है उसी समय ये इसका टाइम हो रहा है सांस्कृतिक उत्सव का। आप क्या करेंगे? ऑप्शन ए है सभी छात्रों को उत्सव में भाग लेने की अनुमति दें और उनके अध्ययन के घंटे बढ़ा दें। बी है सीमित संख्या में छात्रों की भागीदारी को सीमित करें और सुनिश्चित करें कि वे छूटे हुए अध्ययन घंटों की भरपाई करेंगे। सी है शिक्षाविदों को प्राथमिकता देने के लिए सांस्कृतिक उत्सव रद्द करें और डी है छात्रों को उत्सव में भाग लेने और दिन के लिए अपने अध्ययन के घंटों को छोड़ने के लिए प्रोत्साहित करें। सही आंसर होगा सीमित संख्या में छात्रों की भागीदारी को सीमित करें और सुनिश्चित करें कि वे छूटे हुए अध्ययन घंटों की भरपाई करें, यानी दोनों काम करें, भागीदारी को भी सीमित करें और जो उनके छूट जाएं, अध्ययन का घंटा छूट जाए, उनकी भी भरपाई करें, दोनों काम कर दें, कुछ छूट न पाए। एक बड़े छात्रावास में एक अच्छी तरह से संरचित अच्छी तरह से संरचित शिकायत निवारण प्रणाली का क्या महत्व है? ऑप्शन ए है यह छात्रों के बीच सख्त अनुशासन लागू करने में मदद करता है। ऑप्शन बी है यह छात्रावास प्रबंधन में पारदर्शिता और जवाबदेही को बढ़ावा देता है। सी है यह आवश्यक निवासी सलाहकारों की संख्या को कम कर देता है। और डी है यह छात्रों के लिए मनोरंजन के विकल्प प्रदान करने पर केंद्रित है। यह छात्रावास प्रबंधन में पारदर्शिता और जवाबदेही को बढ़ावा देता है, जवाबदेही को बढ़ावा देता है शिकायत निवारण प्रणाली, यानी कोई भी किसी की बात की शिकायत करेगा तभी तो वो जवाबदेह होगा, तभी तो उसका जवाब देगा। पता चलेगा घोटाले पे घोटाला कर रहा है, उसका कुछ कोई शिकायत ही नहीं कर रहा है, और जब शिकायत ही नहीं कर रहा है तो जवाबदेह क्यों, जवाब किसको देगा जब शिकायत नहीं हो रही तो। तो सबसे पहले का शिकायत करेंगे तभी वो जवाबदेह होगा। और शिकायत निवारण प्रणाली का ही मतलब पूछा है, महत्व पूछा है, तो यह प्रबंधन में पारदर्शिता को और जवाबदेही को सुनिश्चित करता है। छात्रों के बीच अनुशासन को बढ़ावा देने में छात्रावास वार्डन की प्राथमिक भूमिका क्या है? ए है सख्त नियम और दंड लागू करना, बी है सभी अनुशासनात्मक मामलों की रिपोर्ट उच्च अधिकारियों को देना, सी है सद्भाव बनाए रखने के लिए छोटे मोटे नियमों के उल्लंघन को नजरअंदाज करना, और डी है आपसी सम्मान और जिम्मेदारियों की संस्कृति को बढ़ावा देना।
छोटे मोटे कोई भी नियम का उल्लंघन उसे नज़रअंदाज तो नहीं कर सकते। हाँ उसको समझा सकते हैं, उसको लिए दंड न दें, वो अलग बात है, लेकिन नज़रअंदाज तो नहीं कर सकते हम। सख्त नियम लागू करना अच्छी बात नहीं है। सभी अनुशासनात्मक मामलों की रिपोर्ट उच्च अधिकारियों को देना। अब छोटे मोटी बातों को उच्च अधिकारियों को रिपोर्ट करने लगेंगे तो फिर समस्या होगी। तो डी ऑप्शन सही होगा, आंसर भी दे दिया का यहाँ। आपसी सम्मान और जिम्मेदारियों की संस्कृति को बढ़ावा देना। नेक्स्ट है, प्रवेश के आरंभिक चरण के दौरान छात्रावास छात्रों की बड़ी संख्या को कुशलतापूर्वक कैसे संभाल सकता है? ए है प्रवेश पर सख्त सीमा लागू करके, बी प्रवेश की समय सीमा बढ़ाकर, सी है अस्थायी आवास की पेशकश करके, और डी है उपलब्ध सुविधाओं की संख्या कम करके। अस्थायी आवास की पेशकश कम करके, अब पेशकश करके। प्रवेश के आरंभिक चरण के दौरान छात्रावास की बड़ी संख्या को कुशलतापूर्वक कैसे संभालेगा? प्रवेश पर सख्त सीमा लगा देगा, यानी कि प्रवेश ही नहीं देगा, एडमिशन ही नहीं देगा, ये तो अच्छी बात नहीं है ना। प्रवेश की समय सीमा बढ़ा दे, समय सीमा बढ़ाना भी ये अच्छी बात नहीं है। उपलब्ध सुविधाओं की संख्या कम कर दे, यानी कि उनको रजाई का, ठंड का मौसम है तो उसको रजाई ही ना दे। <laughs> सीमा सीमा कर दे, मतलब उनका ठंड का मौसम है तो रजाई ना दे, बोल दे कि रजाई नहीं, कंबल से वो तौले से काम चलाओ, गमछी से काम चलाओ, ऐसा तो नहीं हो सकता है ना। तो अस्थायी आवास की पेशकश करके। आप emrs के छात्रावास वार्डन हैं और यह शैक्षणिक वर्ष की शुरुआत है। हॉस्टल में अभी नए छात्र आए हैं, उनमें से कुछ को घर की याद आ रही है और नए वातावरण में तालमेल बिठाने में कठिनाई हो रही है। आपकी तत्काल कार्रवाई क्या होनी चाहिए? ऑप्शन ए है उन्हें स्थानीय परामर्शदाताओं की एक सूची प्रदान करें। बी है उन्हें सहज महसूस करने में मदद करने के लिए एक स्वागत पार्टी का आयोजन करें। सी है उनकी चिंताओं को सुनने के लिए एक पर एक बैठकें निर्धारित करें। डी है उन्हें सख्त होने और छात्रावास जीवन की आदत डालने की सलाह दें। उन्हें सख्त होने की, सख्त कर लेने की और होने की सख्त की तो कोई भी आंसर अच्छा सा नहीं हो सकता है। हाँ, आदत डालने की सलाह दे सकते हैं, लेकिन सख्त होना कोई अच्छी बात नहीं है ना। ये है उन्हें स्थानीय परामर्शदाताओं की एक सूची तैयार करें। स्थानीय परामर्शदाताओं से उनसे क्या मतलब है, वो बेचारे खुद ही परेशान है, नए आने हॉस्टल में आया घर द्वार छोड़कर। उन्हें सहज महसूस करने में उन मदद करने के लिए एक स्वागत पार्टी का आयोजन करें। हालाँकि स्वागत पार्टी का आयोजन करेंगे तो बच्चों को तो मज़ा आ जाएगा, लेकिन हर बच्चा बार बार नया छोड़कर, हर बच्चा आएगा तो अपना घर छोड़कर ही आएगा, और ऐसे पार्टी अब देने लगेंगे तो जिसका मन लगता होगा वो भी कहेगा कि सर हमारा मन नहीं लगता है। तो ऐसा नहीं कर सकते हैं। ऑप्शन सी है उनकी चिंताओं को सुनने के लिए एक पर एक बैठ के निर्धारित करें और उन्हें समझाएं।
नेक्स्ट है, वार्डन सांस्कृतिक पृष्ठभूमि और जरूरतों के संदर्भ में एक बड़े छात्र निकाय के बीच विविधता को प्रभावी ढंग से कैसे संबोधित कर सकता है? ऑप्शन ए है, तटस्थता बनाए रखने के लिए सांस्कृतिक मतभेदों को नज़रअंदाज करना। बी है, एक आकार सभी के लिए दृष्टिकोण को लागू करना। सी है, समावेशी नीतियों के माध्यम से विविधता का जश्न मनाना और उनका सम्मान करना। और डी, समान पृष्ठभूमि वाले छात्रों को अलग अलग समूहों में बांट देना। समान पृष्ठभूमि वाले छात्रों को अलग अलग समूहों में तो बांटना उचित नहीं है ना। पता चला कि अच्छे घर से है, ये चार पांच लोग अच्छे हैं उनको अलग कर दो, ये गरीब घर से उनको अलग कर दो, ये तो अच्छी बात कभी हो ही नहीं सकती है। एक आकार सभी के लिए दृष्टिकोण को लागू करना, तटस्थता बनाए रखने के लिए सांस्कृतिक मतभेदों को नजर सांस्कृतिक मतभेदों को नज़रअंदाज तो नहीं कर सकते। एक आकार सभी के लिए दृष्टिकोण को लागू करना, सभी के लिए दृष्टिकोण को एक आकार लागू करना कुछ हद तक तो ठीक है, लेकिन इससे अच्छा यह है कि समावेशी नीतियों के माध्यम से विविधता का जश्न मनाना और उनका सम्मान करना, सभी के संस्कृति को सम्मान देना। एक छात्रावासों में एक छात्रावास में बड़ी संख्या में छात्रों के प्रबंधन के संदर्भ में एक वार्डन को छात्रों के बीच समुदाय की भावना को बढ़ावा देने के लिए क्या करना चाहिए? छात्रावास में बड़ी संख्या में छात्रों के प्रबंधन के संदर्भ में छात्रों के प्रबंधन के संदर्भ में एक वार्डन को छात्रों के बीच समुदाय की भावना को बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए? छात्रों के बीच प्रतिस्पर्धा को प्रोत्साहित करना चाहिए, बिना किसी बातचीत के सख्त नियम बनाना चाहिए, यह समूह गतिविधियों और कार्यक्रमों का आयोजन करें और सभी छात्रों के लिए अलग अलग कमरे उपलब्ध करना। अब एक एक छात्र के लिए अलग अलग कमरे तो उपलब्ध नहीं किया सकता अगर हॉस्टल ने नहीं दिया है तो। छात्रों के बीच प्रतिस्पर्धा को प्रोत्साहित करना, प्रोत्साहित तो नहीं कर सकते प्रतिस्पर्धा को, हाँ एक तरह से ठीक भी है, लेकिन उतना इस इस स्तर पर अच्छा नहीं, समुदाय की भावना को बढ़ाना है तो प्रतिस्पर्धा बीच में आकर अच्छा नहीं कर रहा है। बी है, बिना किसी बातचीत के सख्त नियम लागू कर देना अच्छी बात तो नहीं है। तो ऑप्शन सी है, समूह गतिविधियों और कार्यक्रमों का आयोजन करना। नेक्स्ट है बड़े एक बड़े नेक्स्ट है एक बड़े छात्रावास में एक बड़े छात्रावास में छात्रों को कमरे आवंटित करते समय छात्रावास वार्डन को क्यों क्या प्राथमिकता देनी चाहिए? ऑप्शन ए है आयु और ग्रेड स्तर, बी है लिंग अलगाव, ए है ए बी, सी है ए बी दोनों, और डी है न तो ए और न ही बी। आयु स्तर तो ठीक है, अच्छा है, देना ही चाहिए, क्योंकि कोई लड़का सोलह वर्ष का है और कोई लड़का आठ वर्ष का है तो दोनों को एक साथ रखना उचित तो है नहीं, दोनों एक साथ रहेंगे तो अनकंफर्ट फील होगा। तो लिंग लिंग अलगाव भी जरूरी है, लड़का और लड़कियों को अलग अलग रखना, तो इसलिए बी और सी दोनों सही है, सॉरी ए और बी दोनों सही है।
नेक्स्ट है, छात्रों के बीच अनुशासन को बढ़ावा देने में छात्रावास वार्डन की प्राथमिक भूमिका क्या है? ए है सख्त नियम और दंड लागू करना, बी है सभी अनुशासनात्मक मामलों की रिपोर्ट उच्च अधिकारियों को देना, सी है सद्भाव बनाए रखने के लिए छोटे मोटे नियमों के उल्लंघन को नज़रअंदाज करना, और डी है आपसी सम्मान और ज़िम्मेदारी की संस्कृति को बढ़ावा देना। अनुशासन को बढ़ावा देने में सभी सख्त सख्त नियम और दंड लागू करना तो कभी अच्छा नहीं बात है ना। सभी अनुशासनात्मक मामलों की रिपोर्ट उच्च अधिकारियों की देना, तो आप किस लिए हैं, जब आप किस बात के वार्डन है जब सभी मामलों की रिपोर्ट उच्च अधिकारियों को देना है, छोटे छोटे मामलों का भी। तो सद्भाव बनाए रखने के लिए छोटे मोटे नियमों का उल्लंघन तो किसी नियम का नहीं कर सकते हैं, तो आपसी सम्मान और ज़िम्मेदारी की संस्कृति को बढ़ावा देना, यही आंसर सही है। एक निवासी छात्र ने लगातार छात्रावास के नियमों का उल्लंघन किया है और वातावरण को बाधित किया है, वार्डन को क्या करना चाहिए? ए है व्यवहार पर ध्यान न दें, बी है छात्र को तुरंत निलंबित कर दें, सी है छात्र को परामर्श दें और यदि आवश्यक हो तो माता पिता को शामिल करें, और डी है छात्र को बिना चर्चा के निष्कासित कर दें। बिना चर्चा के निष्कासित करना उचित नहीं है। छात्र को तुरंत सस्पेंड कर देना यह भी उचित नहीं है। व्यवहार पर ध्यान ही ना दें, ये तो और भी खतरनाक है। तो छात्र को परामर्श दें और यदि आवश्यक हो तो उसके माता पिता को भी शामिल करें, उसके माता पिता को भी बताएँ और समझाएँ बच्चे को। एक छात्रावास वार्डन बड़ी संख्या में छात्रों के बीच झगड़ों को प्रभावी ढंग से कैसे संभाल सकता है? यह है संघर्षों को तुरंत और निष्पक्ष रूप से संबोधित करना, बी है छात्रों को उन्हें स्वयं हल कर देने के लिए संघर्षों को नज़रअंदाज करना, सी है संघर्ष में शामिल सभी छात्रों को दंडित करना, और डी है व्यवस्था बनाए रखने के लिए संघर्षों में पक्ष लेना। संघर्ष में शामिल सभी छात्रों को दंडित करना ये तो उचित नहीं है, पता नहीं किसकी गलती है किसकी गलती नहीं है। तो पता चला कि जो पीटा उसी, जो पीट पीटा गया, जो पीट जो पीट दिया उसको तो दंड मिलेगा, जो पीटा गया उसको भी दंड आप दे रहे हैं, तो ये अच्छी बात नहीं है। कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए संघर्षों में पक्ष लेना, पक्ष लेना किसी का पक्ष लेना तो गलत बात है ना। संघर्षों को तुरंत निष्पक्ष रूप से संबोधित करना और छात्रों को उन्हें स्वयं स्वयं हल करने, स्वयं नहीं हल कर पाएँगे तो ऑप्शन ए है संघर्षों को तुरंत और निष्पक्ष रूप से संबोधित करना चाहिए और निष्पक्ष रूप से करना चाहिए। emrs एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय में छात्रावास प्रशासन का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? छात्रावास प्रशासन का प्राथमिक उद्देश्य ए है मुनाफा अधिकतम करना, बी है छात्रों की सुरक्षा और बचाव सुनिश्चित करना, सी है प्रतिस्पर्धी खेलों को बढ़ावा देना, और डी है सांस्कृतिक कार्यक्रमों की मेजबानी करना। सांस्कृतिक कार्यक्रम होते हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन सांस्कृतिक कार्यक्रम को मेजबानी करना उसका कार्य नहीं है ना, प्रमुख कार्य उसका ये है नहीं है। प्रतिस्पर्धा खेलों को बढ़ावा देना, खेल भी होते हैं लेकिन उसका कार्य थोड़े नहीं है।
मुनाफा तो बिल्कुल गलत है। तो छात्रों की सुरक्षा और बचाव सुनिश्चित करना सबसे बेटर ऑप्शन यही होगा। और जहाँ भी छात्रों की सुरक्षा और बचाव के बारे में आए तो सबसे बेटर ऑप्शन वही चुने। एक प्रशासन वार्डन छात्रावास में प्रशासन सामग्री और सफ़ाई आपूर्ति जैसी आवश्यक उपभोग सामग्रियों की उपलब्धता कैसे सुनिश्चित कर सकता है? ऑप्शन ए है, अपनी स्वयं की आपूर्ति खरीदने के लिए छात्रों पर निर्भर रहना। छात्रों पर कैसे निर्भर रहेगा? आप किस लिए, हॉस्टल किस लिए है कि छात्र खरीदेंगे? बी है, एक सतत सूची प्रणाली बनाए रखना। सी है, आपूर्ति पूरी तरह से समाप्त हो जाने पर ही पुनः स्टॉक करना। जब पूरी तरह से समाप्त ही हो जाएगी तो बच्चे खाएँगे क्या? डी है, सभी आपूर्ति को छात्रों छात्रों के दुर्गम केंद्रीय स्थान पर संग्रहित करना। तो सभी आपूर्तियों को छात्रों के दुर्गम केंद्रीय स्थान पर संग्रहित करना। यानी दुर्गम और केंद्रीय स्थान पर संग्रहित करेंगे तो खराब हो जाएगा, सब बच्चे तोड़ उसी पर दौड़ने लगेंगे, <laughs> उसी पर <laughs> उसी पर कोई कूदने लगेगा, कुछ भी करेगा। तो ऑप्शन ए सही है, एक सतत सूची प्रणाली बनाए रखना सबसे सही सटीक आंसर होगा। नेक्स्ट है, किसी छात्रावास में इन्वेंट्री आइटम के लिए समान स्तर निर्धारित करने का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? ए है इन्वेंट्री आइटम की विविधता को कम करने के लिए, बी है प्रत्येक वस्तु की अधिकतम मात्रा स्थापित करने के लिए, सी प्रत्येक वस्तु का न्यूनतम स्वीकार्य स्तर निर्धारित करना, और डी है छात्रों को अपनी पसंदीदा इन्वेंट्री आइटम चुनने की अनुमति देना। छात्रों को अपनी पसंदीदा इन्वेंट्री आइटम चुनने की अनुमति तो नहीं दे सकते हैं, अपनी पसंदीदा आइटम चुनेंगे तब तो वो अपने अनुसार चुनेंगे, और सभी लोग अपने अनुसार चुनने लगे तो पता नहीं उसकी जरूरत ही कभी पूरी ना हो, आपूर्ति कभी ना पूरी हो पाए। प्रत्येक वस्तु की अधिकतम मात्रा स्थापित, अधिकतम मात्रा कोई मतलब है नहीं, जितनी जरूरत है उतना स्थापित तो करना चाहिए। इन्वेंट्री आइटम की विविधता को कम करना, विविधता को कम करना ये भी जरूरी नहीं है, पता है कि तो ऑप्शन सी है सबसे सही, प्रत्येक वस्तु का न्यूनतम स्वीकार्य स्तर निर्धारित करना, जितनी जरूरत है कम से कम उतना तो होना ही चाहिए। हॉस्टल में कुशल इन्वेंट्री प्रबंधन के लिए आमतौर पर कौन सा सॉफ्टवेयर या टूल उपयोग किया जाता है? ए है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल जैसा स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर, बी है फेसबुक जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, सी है जूम जैसे वीडियो कॉन्फ्रेंस उपकरण, और डी है स्पॉटिफाई जैसे music streaming apps. Music streaming apps का इस्तेमाल करेंगे तो पता रहा पता चलेगा कि भर दिन बच्चे डांस ही कर रहे हैं, पढ़ नहीं रहे हैं, भर दिन कमर हिलाते हुए डांस कर रहे हैं, तो ये उचित नहीं है। जूम जैसे वीडियो कॉन्फ्रेंस, जूम जैसे वीडियो कॉन्फ्रेंस करेंगे तो पता चलेगा कि सब लगे हुए हैं अपने अपने के साथ, अपनी अपनी वाली के साथ लगे हुए हैं सब वीडियो कॉलिंग पर, तो ये भी जरूरत नहीं है। फेसबुक जैसे सोशल मीडिया, यहाँ फिर सोशल मीडिया की क्या ज़रूरत है? तो सबसे ऑप्शन सही होगा माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल जैसा स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर, इसमें इन्वेंट्री मैनेजमेंट का कार्य होता है। एक छात्रावास में इन्वेंट्री प्रबंधन में मुख्य रूप से क्या शामिल होता है? ऑप्शन ए है छात्रों की शैक्षणिक प्रगति पर नज़र रखना, बी है छात्रावास के वित्तीय लेन देन का प्रबंधन करना, सी है वस्तुओं और संसाधनों की आपूर्ति की निगरानी और नियंत्रण करना, डी है छात्रों की पाठ्येतर गतिविधियों का दस्तावेजीकरण करना। होता तो सब है, हॉस्टल में होता तो सब काम है, लेकिन इन्वेंट्री प्रबंधन में पूछा है, इन्वेंट्री प्रबंधन के बारे में पूछा है, तो इन्वेंट्री प्रबंधन में वस्तुओं और वस्तुओं और संसाधनों की आपूर्ति की निगरानी और नियंत्रण करना। हॉस्टल की रसोई में first in first out FIFO inventory प्रबंधन रणनीति को लागू करने का मुख्य लक्ष्य क्या है? सबसे महंगी सामग्रियों के उपयोग को प्राथमिकता देना, बी है यह सुनिश्चित करने के लिए कि सबसे पुरानी खाद्य पदार्थों का उपयोग किया जाए, सी है छात्रों की आहार संबंधी प्राथमिकताओं पर नजर रखना, और डी है रसोई कर्मचारियों की उपस्थिति का रिकॉर्ड बनाए रखना। तो यह सुनिश्चित करने के लिए कि सबसे पुरानी खाद्य सामग्रियों का उपयोग सबसे पहले है, फर्स्ट इन सबसे पहले आया है तो फर्स्ट आउट भी हो, यानी कि सबसे पहले वो खत्म भी होना चाहिए। hostel warden के लिए छात्रों की उपस्थिति की निगरानी करने के लिए कौन सी रिकॉर्ड प्रबंधन प्रणाली सबसे अच्छी होगी? ए है बायोमेट्रिक प्रणाली, बी है sign in sign out sheet, C है डिजिटल उपस्थिति ऐप्स, और डी है मौखिक हाजिरी। मौखिक हाजिरी तो हो ही नहीं सकता, मौखिक रूप से हाजिरी लेना। सबसे अच्छा होगा बायोमेट्रिक प्रणाली। बायोमेट्रिक के माध्यम से कंफर्म होगा, साइन ऑन करने वाला होगा तो पता चलेगा कि वो बोलेगा कि अपने दोस्त को जो हमरो साइन कर दिए रे ससुरा, तो वो अब उसका भी साइन कर देगा, तो एक दूसरे के साइन कर देंगे। और ये बायोमेट्रिक सिस्टम होगा तो कोई किसी का बायोमेट्रिक तो नहीं दे सकता है ना। छात्रावास में वार्डन को छात्रावास में शोर की गड़बड़ी के मुद्दे को कैसे संबोधित करना चाहिए? ऑप्शन ए है शोर की समस्या को खत्म करने के लिए सख्त कर्फ्यू लगा दें, पता नहीं कैसा शोर है, पता चला कि कहीं आग लगी हुई है, बच्चे परेशान हैं और आप उसी में कर्फ्यू लगा दिए कि नहीं किसी को निकलना नहीं है, तो पहले कंफर्म तो कर लो कैसे बात है। निवासियों को शांत निवासियों को शांत समय बनाए रखने के महत्व के बारे में शिक्षित करें। नेक्स्ट है छात्रों को हस्तक्षेप के बिना आपस में मुद्दे को संभालने की अनुमति दें, छात्र खुद ही थोड़े नहीं संभालेंगे। इस पर आंखें मूंद लें, हाँ आंखें मूंद कर सो जाएं और रजाई वजाई ओढ़ लें, और ज़्यादा ठंड लगे तो दो चार रजाई और में आके ओढ़ लें, ऐसी बात नहीं है। तो निवासियों को यानी छात्रों को शांत समय बनाए रखने के महत्व के बारे में शिक्षित करना चाहिए। नेक्स्ट है अत्यधिक संख्या में छात्रों को प्रभावी ढंग से संभालने के लिए एक छात्रावास वार्डन को क्या प्राथमिकता देनी चाहिए? ए है नियमों का कड़ाई से पालन करना, बी है छात्रों का अलगाव करना, सी है समुदाय निर्माण गतिविधियां, और डी है न्यूनतम संचार।
समुदाय निर्माण गतिविधियाँ सबसे महत्वपूर्ण है, यही होगा। समुदाय समुदाय गत, समुदाय निर्माण गतिविधियाँ ही सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ का इस विकल्प में है। किसी छात्रावास में उपभोग्य सामग्रियों के लिए पुनः क्रम बिंदु निर्धारित करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? ऑप्शन ए है पुनः क्रम बिंदुओं की गणना करने के लिए ऐतिहासिक खपत डेटा का उपयोग करना। बी है खपत की परवाह किए बिना पुनः व्यवस्थित करने के लिए एक निश्चित कार्यक्रम निर्धारित करना। सी है पुनः ऑर्डर करने के लिए आपूर्ति पूरी तरह समाप्त होने तक प्रतीक्षा करना। और डी है अंतर्ज्ञान और अनुमान पर भरोसा करना। पुनः ऑर्डर करने के लिए आपूर्ति पूरी तरह जब खत्म हो जाएगी तब ऑर्डर करेंगे, तो जब तक ऑर्डर नहीं आएगा तब तक बच्चे खाएँगे क्या? तो पूरी तरह से समाप्त होने का इंतजार तो नहीं कर सकते हैं। अंतर्ज्ञान और अनुमान पर भरोसा नहीं कर सकते हैं। उसमें मैनेजमेंट सिस्टम किस लिए है कि आप अंतर्ज्ञान पर और सिर्फ अनुमान पर ही भरोसा करेंगे। अनुमान अगर गलत निकला तो खपत की परवाह किए बिना पुनः व्यवस्थित करने के एक निश्चित कार्यक्रम निर्धारित करें। खपत की परवाह किए बिना कैसे कर सकते हैं? ये कर सकते हैं लेकिन खपत की परवाह करके कर सकते हैं, खपत की परवाह किए बिना नहीं कर सकते ना। तो ऑप्शन ये होगा पुनः क्रम बिंदुओं की गणना करने के लिए ऐतिहासिक खपत डेटा का उपयोग करें। Economic order quantity EOQ, economic order quantity EOQ model के संदर्भ में यदि लीड टाइम बढ़ता है तो रीऑर्डर पॉइंट का क्या होता है? यह घटता है, यह अपरिवर्तित रहता है, यह बढ़ता है, यह मांग परिवर्तनशीलता पर निर्भर करता है। Economic order economic order quality model के संदर्भ में यदि लीड टाइम बढ़ यदि लीड टाइम बढ़ता है, अगर लीड टाइम बढ़ेगा तो रीऑर्डर पॉइंट ये भी बढ़ेगा। अगर लीड टाइम बढ़ेगा, टाइम बढ़ेगा तो ऑर्डर करने की पॉइंट भी बढ़ेगा। यानी कि ऑर्डर करने का, यानी कहने का मतलब यह है कि लीड टाइम बढ़ेगा, यानी कि यहाँ पर ऑर्डर ऑर्डर किया गया है और एक महीने बाद ऑर्डर किया गया है तो ये पॉइंट कुछ अधिक होगा, और यहाँ पर ऑर्डर किया गया दस दिन बाद ऑर्डर किया गया है तो ये पॉइंट तो कम होगा। तो इसी इसी प्रकार से कहा जाता है कि यदि लीड टाइम बढ़ेगा तो रीऑर्डर पॉइंट भी बढ़ेगा, सीधी सी बात है। छात्रावास में उपयोग की जाने वाली सभी उपभोग्य सामग्रियों और वस्तुओं की एक व्यापक सूची बनाए रखने के लिए कौन जिम्मेदार होता है? छात्रावास अधीक्षक, प्रधानाचार्य, शिक्षार्थी, प्रबंधक। तो आपको खूब अच्छी तरह से पता है कि छात्रावास अधीक्षक ही जिम्मेदार है, यानी कि hostel warden ही जिम्मेदार है।
आप एक छात्रावास के वार्डन है, छात्र रेन डांस करना चाहते हैं जिसमें ऐसे समय में बहुत सारा पानी बर्बाद होगा जब हर जगह सूखा है, सूखे की स्थिति है और रेन डांस करना है, आप स्थिति से कैसे निपटेंगे? ए, छात्रों से बात करें, उन्हें पानी बर्बाद किए बिना जश्न मनाने के लिए कहें। बी है, पार्टी की अनुमति दें क्योंकि अन्यथा छात्र नाखुश हो जाएंगे। नाखुश से क्या मतलब है? छात्रों को कारण बताए बिना अनुमति देने से इनकार कर दें। कारण बनाए बिना अनुमति से देने से इनकार करेंगे तो अच्छी बात ये नहीं है। यदि छात्र पानी के एक टैंकर के लिए भुगतान करें, अब छात्र क्यों भुगतान करेंगे? तो ऑप्शन ए है, छात्रों से बात करें, उन्हें बताएं कि भाई सूखा पड़ा हुआ है, डांस करना है तो कर लो, लेकिन रेन मत करो, रेन फिर कभी कर लेना, अभी फिलहाल सिंपल से डांस कर लो, रेन वाली बात मत करो। सूची प्रबंधन के मामले में किस सॉफ्टवेयर सुविधा को emrs छात्रावास वार्डन के लिए सबसे फायदेमंद माना जाता है? ऑप्शन ए है आइटम पुनरापूर्ति के लिए स्वतः उत्पन्न स्मारक, बी है रंगीन उपयोगकर्ता इंटरफेस, सी है सॉफ्टवेयर का उपयोग करते समय पृष्ठभूमि संगीत, और डी है वर्चुअल रियलिटी एकीकरण। वर्चुअल रियलिटी एकीकरण कोई मतलब है नहीं, सॉफ्टवेयर का उपयोग करते समय पीछे गाना बजना चाहिए ऐसा कोई जरूरत तो है नहीं, रंगीन उपयोगकर्ता इंटरफेस होना चाहिए, कलरफुल हो अथवा रंगीन हो इसका कोई मतलब नहीं है। तो आइटम पुनरावृत्ति के लिए स्वतः उत्पन्न स्मारक, यानी कि रिमाइंडर अपने आप से आ जाए कि भाई ये आइटम खत्म होने वाला है, कुछ दिन पहले रिमाइंडर आ जाए तो उसको ऑर्डर करके आ जा सके। नेक्स्ट है केवल समय पर just in just time, just in time J I T, केवल समय पर अर्थात just in time J I T. Inventory प्रबंधन दृष्टिकोण क्या है? ऑप्शन ए है भविष्य की मांग को पूरा करने के लिए एक बड़ी इन्वेंट्री बनाए रखना, बी है धारण धारण लागत को कम से कम करने के लिए केवल जब आवश्यक हो तभी इन्वेंट्री का आदेश देना, सी है उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए इन्वेंट्री को बहुत पहले ही इन्वेंट्री में रखना, डी है एक निर्धारित इन्वेंट्री अनुपालन का उपयोग करना। सबसे सटीक आंसर होगा बी, धारण लागत को कम से कम करने के लिए केवल जब आवश्यक हो, जब आवश्यक हो तभी इन्वेंट्री का आदेश देना। जस्ट इन टाइम है ना, यानी कि ठीक समय पर, ठीक समय मतलब जस्ट जब आवश्यक हो तभी। जैसे दूध, दूध को आप एक हफ्ता पहले मंगा कर नहीं रख सकते हैं ना, जब आवश्यक हो तभी मंगाएंगे, आज जो जरूरत है तो आज ही आएगा दूध। तो इस प्रकार से जस्ट इन टाइम, ठीक समय पर। नेक्स्ट है एबीसी इन्वेंट्री विश्लेषण मुख्य मुख्य रूप से किस पर केंद्रित है? ऑप्शन ए है एक नियंत्रण पुनः क्रम बिंदु बनाए रखना, बी है उनके मूल्य के आधार पर इन्वेंट्री वस्तुओं को प्राथमिकता देना, सी है आपूर्तिकर्ताओं के लिए लीड समय कम करना, और डी है पहले आओ पहले पाओ, यानी कि पहले आओ पहले बाहर, FIFO, first in first out दृष्टिकोण लागू करना।
एबीसी इन्वेंट्री विश्लेषण, एबीसी यानी कि अलग अलग कैटेगरी में कैटेगरी में इन्वेंट्री को बांट देना, A category, B category, C category में अलग अलग कैटेगरी में बांट देना। तो एक निरंतर पुनः क्रम बिंदु बनाए रखना ये नहीं सही है। उनके मूल्य के आधार पर इन्वेंट्री वस्तुओं को प्राथमिकता देना, यानी कि अलग अलग कैटेगरी में बांट देना, मूल्य के आधार पर जो सबसे महँगी होगी उसे ए टाइप में रख देंगे, उससे थोड़ी सस्ती होगी उसे बी टाइप में रख देंगे, फिर सी टाइप में रख देंगे। इस प्रकार से एबीसी सिस्टम होता है। नेक्स्ट है, इस इन्वेंट्री प्रबंधन पद्धति में इन्वेंट्री के निरंतर स्तर को बनाए रखने और वस्तुओं को एक निश्चित न्यूनतम स्तर तक पहुंचाने पर फिर से भरना शामिल है। ऑप्शन ए है just in time J I T, B है first in first out FIFO, C है आर्थिक आदेश मात्रा ई ओ क्यू और डी है आवधिक समीपस्थ प्रणाली, आवधिक समीक्षा प्रणाली। तो किस इन्वेंट्री प्रबंधन पद्धति में इन्वेंट्री के निरंतर स्तर को बनाए रखना और वस्तुओं को एक निश्चित न्यूनतम स्तर तक पहुंचने पर फिर से भरना शामिल है? तो आवधिक समीक्षा प्रणाली यही सबसे सही आंसर होगा। आर्थिक आदेश मात्रा तो ईओ की वास्तव पर आधारित होता है, अभी पीछे पड़े आया था। फर्स्ट इन फर्स्ट आउट भी आया था, यानी कि जो पहले आएगा उसे पहले खपत कर लेंगे। जस्ट इन टाइम भी आया था अभी पिछला क्वेश्चन में, यानी कि जस्ट इन टाइम मतलब ठीक समय पर, जैसे दूध होगा तो ठीक समय पर ही मंगाएंगे, तो ऑप्शन सही होगा डी। नेक्स्ट है, कौन सी इन्वेंट्री प्रबंधन पद्धति कम अंतराल पर बड़ी मात्रा में आइटम ऑर्डर करके होल्डिंग लागत को कम करने पर केंद्रित है? इन्वेंट्री प्रबंधन कम अंतराल पर बड़ी मात्रा में आइटम ऑर्डर करके, बड़ी मात्रा में आइटम ऑर्डर करके होल्डिंग लागत। ऑप्शन ए है just in time J I T, B है ए बी सी हमेशा बेहतर नियंत्रण ए बी सी, ऑप्शन सी है ई ओ क्यू आर्थिक आदेश मात्रा, डी है FIFO first in first out. तो सही आंसर होगा ई ओ क्यू आर्थिक आदेश मात्रा। इन्वेंट्री प्रबंधन में कम अंतराल पर बड़ी मात्रा में ऑर्डर करके, कम अंतराल पर बड़ी मात्रा में ऑर्डर, तो यही तो होता है E O Q, economic economic order quantity E O Q. ABC के बारे में हमने देखा, वस्तुओं को उनके मूल्य के आधार पर कई वर्गों में बांट देंगे, A category, B category, C category इत्यादि में। Just in just J I T just in time यानी कि ठीक समय पर वस्तुएं मंगाना, जो खराब चीज होने वाली चीज़ें होती है। फीफो भी फर्स्ट टाइम यानी कि जो फर्स्ट पहले आया उसे पहले ही खत्म कर देंगे, फीफो का मतलब ये होगा। और तो ऑप्शन सही होगा ई ओ क्यू।
नेक्स्ट है इन्वेंट्री प्रबंधन में लीड टाइम। लीड टाइम को अभी मैंने समझाया पीछे, शब्द का क्या अर्थ है? ऑप्शन ए है इन्वेंट्री का मूल्य ह्रास होने में लगने वाला समय, बी है इन्वेंट्री को पुनः व्यवस्थित करने में लगने वाला समय, सी है ऑर्डर देने के बाद उनकी डिलीवरी में लगने वाला समय, और डी है इन्वेंट्री को बेचने में लगने वाला समय। ऑर्डर देने के बाद उनकी डिलीवरी में लगने वाला समय, जब ऑर्डर देंगे और उसके बाद उसकी डिलीवरी जो होगी उसके बीच में कितना टाइम होता है उसी को तो लीड टाइम बोलते हैं। लीड टाइम यानी कि कितने समय में लीड हो गया। कौन सा इन्वेंट्री नियंत्रण मॉडल निरंतर मांग और निरंतर लीड टाइम मानता है? ऑप्शन ए है आर्थिक आदेश मात्रा ईओक्यू, बी है जेआईटी, सी है सामग्री आवश्यकता योजना एमआरपी, और डी है सुरक्षा स्टॉक। पीछे भी आया था ईओक्यू, ईओक्यू होगा आंसर, दोबारा रिपीट हुआ है। इन्वेंट्री प्रबंधन में मांग पूर्वानुमान का प्राथमिक लक्ष्य क्या है? मांग पूर्वानुमान यानी कि होल्डिंग लागत को कम करने के लिए, बी है ऑर्डर मात्रा को अनुकूलित करने के लिए, सी है भविष्य की बिक्री या उपयोग की भविष्यवाणी करने के लिए, और डी है लीड समय को कम करने के लिए। तो मांग की पूर्वानुमान, मांग के पूर्वानुमान का क्या पर भविष्य की बिक्री या उपयोग की भविष्यवाणी को कम करने के लिए, इसीलिए तो पूर्वानुमान लगाएंगे ना, मांग की पूर्वानुमान इसीलिए तो होगा। किस प्रकार की इन्वेंट्री प्रबंधन प्रणाली में नियमित अंतराल पर किसी उत्पाद की निश्चित मात्रा का ऑर्डर देना शामिल है? नियमित अंतराल पर, नियमित अंतराल पर किसी उत्पाद की निश्चित मात्रा का ऑर्डर देना शामिल है। ऑप्शन ए है just in time JIT inventory, B है ईओक्यू आर्थिक ऑर्डर मात्रा, सी है एबीसी इन्वेंट्री विश्लेषण, और डी है आवधिक इन्वेंट्री प्रणाली। तो नियमित अंतराल, नियमित अंतराल क्या होता है? अवधि होता है, टाइम पीरियड होता है। तो आवधिक इन्वेंट्री प्रणाली, आवधिक इन्वेंट्री प्रणाली। एबीसी में कई भागों में बांटते हैं आर्थिक प्रणाली, अभी देखे जस्ट इन टाइम भी देखे। यदि छात्रावास वार्डन को छात्रावास की सुरक्षा में उल्लंघन जैसे बाहरी लोगों द्वारा अधिकृत प्रवेश का संदेह हो तो उन्हें क्या करना चाहिए? ऑप्शन ए है संदेह पर ध्यान न दें क्योंकि यह निराधार हो सकता है। अरे ऐसे कैसे ध्यान नहीं देंगे?
अधिकारी को सचेत करें और उल्लंघन की जाँच करने और उसका समाधान करने के लिए तत्काल कदम उठाएँ, ये ठीक ठाक है। छात्रों को जिम्मेदार मानते हुए, छात्रों को जिम्मेदार कैसे माने, क्या पता छात्र ने बुलाया कि अपने से आ गए हैं, कि चोर हैं कि कौन है पता नहीं। डी है सुरक्षा बनाए सुरक्षा बनाए न रख न रखने के लिए सभी छात्रों को दंडित करें। सभी छात्रों को दंडित कैसे कर सकते हैं? तो बी है अधिकारी को सचेत करें कि छा, छात्रावास के अंदर लोग घुस आए हैं, तुरंत सचेत करें और उल्लंघन की जांच करने और उसका समाधान करने के लिए तत्काल कदम उठाएं। नेक्स्ट है emrs छात्रावास में छात्रों के ट्रैकिंग या टैपिंग जैसे आउटडोर खेल आयोजनों का आयोजन करते समय क्या सुरक्षा उपाय होने चाहिए? ऑप्शन ए है छात्रों की आत्मनिर्भरता के निर्माण के लिए कोई सुरक्षा उपाय आवश्यक नहीं है। बी है उचित उपकरण, प्राथमिक चिकित्सा किट और प्रशिक्षण पर्यवेक्षक प्रदान करना। सी है नेतृत्व कौशल को बढ़ावा देने के लिए छात्रों को स्वतंत्र रूप से कार्यक्रम का प्रबंधन करने की अनुमति देना। और डी है छात्रों को साहसिक कार्य के लिए परिकलित जोखिम लेने के लिए प्रोत्साहित करना। सही आंसर होगा उचित उपकरण, प्राथमिक चिकित्सा किट और प्रशिक्षण पर्यवेक्षक प्रदान करना, क्योंकि कोई सुरक्षा उपाय नहीं करना ये तो गलत बात है। नेतृत्व कौशल को बढ़ावा देने के छात्रों को स्वतंत्र रूप से कार्यक्रम पर प्रबंध करने के स्वतंत्र रूप से छोड़ देना यह भी गलत है। और छात्रों को साहसिक कार्य के लिए परिकलित जोखिम लेने के लिए प्रोत्साहित, जोखिम लेने के लिए क्यों प्रोत्साहित करेंगे? साहसिक कार्य करने के लिए प्रोत्साहित कर सकते हैं, लेकिन जोखिम लेने के लिए क्यों प्रोत्साहित करेंगे? छात्र व्यवहार के प्रबंधन में अनुशासन और दंड के बीच मुख्यतः क्या अंतर है? ऑप्शन ए है अनुशासन परिणामों पर ध्यान केंद्रित करता है जबकि सजा मार्गदर्शन पर जोर देती है। बी है अनुशासन का उद्देश्य सकारात्मक सीखने का माहौल बनाना है जबकि सजा का उद्देश्य प्रतिषेध है। सी है अनुशासन में एक सक्रिय दृष्टिकोण शामिल है जबकि सजा प्रतिक्रियाशील है। और डी है अनुशासन उदार है जबकि सजा सख्त है। तो पीछे एक बार और आ चुका है, ये दोबारा रिपीट हुआ है। अनुशासन में एक सक्रिय दृष्टिकोण होता है, एक सक्रिय रूप से दृष्टिकोण ही तभी तो बोलते हैं कि अनुशासन देश को महा देश को महान बनाता है, क्योंकि सक्रिय दृष्टिकोण होता है तभी तो महान बनाता है। तो अनुशासन में एक सक्रिय दृष्टिकोण होता है जबकि सजा प्रतिक्रियाशील होती है, कोई गलत कार्य करेंगे तभी आपको सजा मिलेगी, यानी कि प्रतिक्रियाशील है यह। छात्रों का एक समूह लगातार बिना अनुमति के छात्रावास परिसर छोड़ देता है जो नियमों के विरुद्ध है। बिना अनुमति के छात्रावास परिसर से बाहर चला जाएगा तो ये नियमों के विरुद्ध तो है ही। आपको प्रशासनिक कार्रवाई करनी चाहिए। आपको क्या प्रशासनिक कार्रवाई करनी चाहिए? ऑप्शन ई है, ई एफ जी एच में आ गया है ये ऑप्शन। नियमों और उनका पालन करने के महत्व पर चर्चा करने के लिए छात्रों के साथ एक बैठक आयोजित करें।
बी है, जब तक छात्र उचित समय के भीतर लौट आते हैं तब तक उल्लंघनों पर ध्यान न दें। जी है, बिना किसी जांच के इसमें शामिल छात्रों को निलंबित कर दें। और डी है, निगरानी बढ़ाने जैसे सख्त सुरक्षा उपाय लागू कर दें। निगरानी बढ़ाने जैसे सख्त सुरक्षा उपाय लागू कर देना ये तो ठीक है, लेकिन सख्त कर देना उसी समय तो नहीं कर सकते सख्त ना, वो तो चला गया। जो छात्र नियमों के विरुद्ध होकर छात्रावास से बाहर चला गया उसके संबंध में तो पूछ रहा है ना प्रशासनिक कार्रवाई। तो आप निगरानी बढ़ाने के लिए सुरक्षा उपाय लागू करें, अच्छी बात है, लेकिन उसके संबंध तो चला गया, उसके संबंध में क्या करेंगे? बिना किसी जांच के इसमें शामिल छात्रों को निलंबित कर देंगे, बिना जांच के कैसे निलंबित कर सकते, पता नहीं कौन सी उनके पास समस्या है, किस समस्या के कारण गए हैं। जब तक छात्र उचित समय के भीतर लौट आते हैं तब तक उल्लंघनों पर ध्यान न दें, ऐसे नहीं ध्यान देंगे तब तो समस्या हो जाएगी। नियम और उनका पालन करने के महत्व पर चर्चा करने के लिए छात्रों के साथ एक बैठक आयोजित करें। हाँ, बैठक आयोजित कर सकते हैं कि भाई बार बार तुम क्यों नियमों का उल्लंघन कर रहे हो, क्या समस्या तुम्हें है, हॉस्टल से बाहर तो नहीं जाना है ना। नेक्स्ट है, आपको कुछ छात्रों के सहयोगी व्यवहार का हवाला देते हुए एक स्टाफ सदस्य से प्रतिकूल कार्य वातावरण के बारे में शिकायत प्राप्त होती है, आपको इस शिकायत का समाधान कैसे करना चाहिए? ऑप्शन ए है, शिकायत को खारिज करें क्योंकि छात्र स्टाफ सदस्यों के अधिकार क्षेत्र में नहीं है। बी है, छात्रों पर आरोप लगाने के लिए स्टाफ सदस्य को फटकारना। सी है, शिकायत की जांच करें, इसमें शामिल स्टाफ सदस्य और छात्र दोनों से बात करें और सहयोगात्मक कार्य वातावरण सुनिश्चित करने के लिए उचित कार्रवाई करें। सी है, डी है, शिकायत पर ध्यान न दें क्योंकि यह सीधे तौर पर छात्रावास प्रबंधन से संबंधित नहीं है। शिकायत पर ध्यान न देना यह तो हमेशा गलत होगा। छात्रों पर आरोप लगाने के लिए स्टाफ सदस्य को फटकारना यह भी गलत होगा। क्या पता सही आरोप लगा रहे हो, जरूरी तो है नहीं गलत आरोप लगा रहे हो। शिकायत को खारिज कर, खारिज नहीं कर सकते तो शिकायत की जांच करें, इसमें शामिल स्टाफ सदस्य और छात्रों दोनों से बात करें और सहयोगात्मक कार्य वातावरण सुनिश्चित करने के लिए उचित कार्रवाई करें। दोनों को मिलाकर बैठक कर लें, पता चल जाएगा किसकी गलती क्या है। नेक्स्ट है, आपको छात्रावास में कुछ शिक्षकों द्वारा अनुचित व्यवहार और पक्षपात के बारे में कुछ छात्रों से शिकायत मिली है, आपको इस स्थिति से कैसे संभालना संभालना चाहिए? ऑप्शन ए है, शिकायतों पर ध्यान न दें, शिकायत पर ध्यान नहीं देंगे तो तो एक अच्छी बात नहीं है। निराधार आरोप लगाने के लिए छात्रों को फटकारें, आपको कैसे पता कि निराधार आरोप लगा रहे हैं। आगे के संपर्क से बचने के लिए शिकायत करने वाले छात्रों को दूसरे छात्रावास में स्थानांतरित करें, ये गलत है। तो मामले को निष्पक्ष जांच करें, संबंधित छात्र से बात करें और उचित चैनलों के माध्यम से किसी भी वैध चिंता का समाधान करें। यही सही होगा आंसर।
एक छात्र ने बताया है कि उसे अपने साथियों द्वारा बुली किया जा रहा है और वह स्कूल जाने से डरता है। इस स्थिति से निपटने के लिए आपको क्या करना चाहिए? ऑप्शन ए है, छात्र को सख्त होने और स्वयं इसे निपटने की सलाह दें। स्वयं कैसे निपटेगा? शिकायत पर ध्यान न दें, कैसे नहीं ध्यान देंगे? आरोप लगाने के लिए छात्र को दंडित करें। क्या पता सही आरोप लगा रहा है, गलत सही लगा रहा होगा तो दंडित करेंगे, क्यों दंडित करेंगे भाई? तो मामले की जांच करें, इसमें शामिल सभी पक्ष से बात करें और छात्र की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए बुलिंग विरोधी उपायों को लागू करें। नेक्स्ट है, एक छात्रावास के लिए व्यापक सुरक्षा और संरक्षा योजना में निम्नलिखित में से किस पहलू को शामिल किया जाना चाहिए? ए है, छात्र आंदोलन पर सख्त कर्फ्यू और सीमाएं। बी है, अग्नि सुरक्षा उपाय, आपातकालीन निवासी योजना और प्राथमिक चिकित्सा सुविधाएं। सी है, छात्रों के बीच बातचीत को कम करने के लिए अलगाव को प्रोत्साहित करें। और डी है, साइबर बुलिंग को रोकने के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरणों पर प्रतिबंध लगाएं। प्रतिबंध तो नहीं लगा सकते, छात्रों के बीच बातचीत को कम करने के अलगाव को सुनिश्चित करना सही नहीं है। पता चला कि अलगाव का किसी को बात ही नहीं करने दे रहे हैं तो उनका सामाजिक विकास कैसे होगा, किसी से बात नहीं करेंगे तो। छात्र आंदोलन पर सख्त कर्फ्यू सीमा लगा दें, कर्फ्यू और सीमाएं लगा दें, कैसे लगाएंगे? तो अग्नि सुरक्षा उपाय, आपातकालीन निकासी योजना और प्राथमिक चिकित्सा सुविधाएं उसको उपलब्ध कराएं। नेक्स्ट है, हॉस्टल में एक छात्र को धमकी भरा मैसेज मिला है, छात्रावास कर्मचारियों द्वारा तत्काल कार्रवाई की क्या जाना चाहिए? ऑप्शन ए, संदेश पर ध्यान ना दें, ये तो गलत है, ध्यान नहीं देना। छात्र को धमकी देने वाले व्यक्ति का सामना करने की सलाह दें, छात्र खुद थोड़े नहीं सल <clears throat> खुद थोड़े सामना कर पाएगा। उपयुक्त अधिकारियों को खतरे की रिपोर्ट करें और छात्र को सहायता प्रदान करें, ये सही है। छात्र को और परेशानी से बचने के लिए संदेश हटा दें, संदेश हटाने से क्या होगा? तो ऑप्शन सही है, उपयुक्त अधिकारियों को खतरे की रिपोर्ट करें और छात्र को सहायता प्रदान करें। नेक्स्ट है, छात्र को अपने छात्रावास के कमरों में बिजली के उपकरणों के सुरक्षित उपयोग के बारे में शिक्षित करना क्यों महत्वपूर्ण है? ऑप्शन ए है, विद्युत उपकरणों के अत्यधिक उपयोग को प्रोत्साहित करना। बी है, कुल बिजली की खपत को कम करने के लिए। सी है, ऊर्जा संरक्षण को बढ़ावा देना। और डी है, विद्युत दुर्घटनाओं और आग को रोकने के लिए। सब सही है, विद्युत उपकरणों का अधिक उपयोग को प्रोत्साहित करना सब सही है, मतलब सबका उपयोग होता है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन सही है केवल डी, यानी कि छात्रावास में केवल छात्र प्रबंध, छात्र के पक्ष विद्युत दुर्घटना और आग को रोकने के लिए, यानी कि छात्र की सुरक्षा में ही बात होगी, तो छात्र की सुरक्षा में सबसे जरूरी ये है। नेक्स्ट है, गंभीर मौसम की चेतावनी जारी की गई है।
और उस क्षेत्र को प्रभावित करने वाली प्राकृतिक आपदा की संभावना है जहां E M R S E M R S छात्रावास स्थित है। छात्रावास वार्डन के रूप में आपकी तत्काल कार्रवाई क्या होनी चाहिए? ऑप्शन ए है छात्रावास खाली करें और छात्रों को सुरक्षित स्थान पर ले जाएं। बी है नियमित गतिविधियां जारी रखें और स्थिति की निगरानी करें। सी है छात्रों को सूचित करें, उन्हें घर के अंदर रहने की सलाह दें। डी है स्कूल के प्रिंसिपल से संपर्क करें, उनके निर्देशों का पालन करें। हर एक काम के लिए स्कूल के प्रिंसिपल से संपर्क नहीं कर सकते, कोई बड़ा चीज़ होगा तो संपर्क करेंगे, लेकिन हर एक काम के लिए छात्रों को सूचित करें, उन्हें घर के अंदर रहने, घर के अंदर रहेंगे तो कैसे पढ़ाई लिखाई होगा। नियमित गतिविधियां जारी रखें और स्थिति की निगरानी करें, ये कुछ हद तक सही है। ऑप्शन ए क्या है, छात्रावास खाली करें और छात्रों को सुरक्षित स्थान पर ले जा, नहीं छात्रावास खाली कैसे कर सकते हैं, तो ऑप्शन ए है। बी है नियमित गतिविधियां जारी रखें लेकिन स्थिति पर निगरानी किए रहें कि कहीं कोई दुर्घटना न होने पाए। स्थिति एक दिया है, वार्षिक सांस्कृतिक उत्सव निकट आ रहा है और छात्र भाग लेने के लिए उत्साहित हैं। हालांकि आपको मा, आपको माता-पिता के एक समूह से शिकायत प्राप्त होती है जो अपने बच्चों की पाठ्येतर गतिविधियों में भागीदारी के बारे में चिंतित हैं। आपको इस स्थिति को कैसे संभालना चाहिए? ऑप्शन ए है माता-पिता की चिंताओं को दूर करने के लिए छात्रों को उत्सव में भाग लेने से हतोत्साहित करें। बी है किसी भी टकराव से बचने के लिए सांस्कृतिक उत्सव को निलंबित करें। सी है माता-पिता की शिकायतों पर ध्यान न दें क्योंकि छात्र की पसंद का मामला है। डी है माता-पिता को पाठ्येतर गतिविधियों के लाभों के बारे में बताएं और उनकी चिंताओं का समाधान करें। माता-पिता की शिकायतों को ध्यान नहीं देंगे तो अगले दिन माता-पिता कॉलर पकड़ लेंगे आखिर, तो इसलिए ध्यान देना जरूरी है। किसी भी टकराव से बचने के लिए सांस्कृतिक उत्सव को रद्द कर दें, सस्पेंड करना गलत बात है। थोड़ी सी टकराव के लिए आप पूरे सांस्कृतिक उत्सव को ही सस्पेंड कर दें, ये गलत है। माता पिता की चिंताओं को दूर करने के लिए छात्रों को उत्साह भाग लेने से हतोत्साहित हतोत्साहित तो नहीं कर सकते, प्रोत्साहित भले कर सकते हैं। तो डी है माता पिता को पाठ्येतर गतिविधियों के लाभों के बारे में बताएं और उनकी चिंताओं का समाधान करें। स्थिति एक दिया है कि छात्रावास में कुछ वरिष्ठ छात्र छोटे मोटे झगड़ों और विवादों में शामिल रहे हैं। छात्रावास वार्डन को स्थिति से कैसे निपटना चाहिए? ऑप्शन ए है संघर्ष समाधान सत्र आयोजित करें और खुले संचार को प्रोत्साहित करें। बी है झगड़ों को नज़रअंदाज करें क्योंकि ये बड़े होने का हिस्सा है। सी है एक उदाहरण स्थापित करने के लिए इसमें छा, शामिल छात्रों को दंडित करें। और डी है वरिष्ठ छात्रों को तुरंत तुरंत निलंबित कर दें, सस्पेंड कर दें। वरिष्ठ छात्रों को तुरंत निलंबित कैसे कर देंगे, पता नहीं उसकी गलती भी है भी कि नहीं है। एक उदाहरण स्थापित करने के लिए इसमें छात्रों को दंडित करें, यानी छात्रों को कहने का इसका मतलब कि छात्रों को इतना दौड़ा दौड़ा के मारें कि दूसरे छात्र गलती करने से पहले सोचें पचास बार, तो ऐसा तो नहीं कर सकते हैं।
झगड़ों को नज़रअंदाज करें, नज़रअंदाज भी नहीं कर सकते हैं तो क्या कर सकते हैं फिर? संघर्ष समाधान सत्र आयोजित करें और खुले संचार को प्रोत्साहित करें। छात्रों को एक समूह छात्रावास में दूसरे छात्र को चिढ़ाने और उसका मजाक उड़ाने में लगा हुआ है। छात्रावास वार्डन के रूप में आपको इस स्थिति से कैसे निपटना चाहिए? ए है, इसे साथियों के बीच हानि रहित चिढ़ाने के रूप में अनदेखा करें। बी है, मैत्रीपूर्ण माहौल बनाए रखने के लिए चिढ़ाने में शामिल हो जाएँ। आप भी शामिल हो जाएँ, चिढ़ाने लग जाएँ। सी है, चिढ़ाने को रोकने के लिए तुरंत हस्तक्षेप करें और छात्रों को सम्मानजनक व्यवहार के बारे में शिक्षित करें। डी है, उस छात्र को दंडित करें जिसे छोड़ा जा रहा है क्योंकि वह फिट नहीं बैठ रहा है। <laughs> फिट नहीं बैठ रहा है, ये तो कोई आंसर होगा नहीं। मैत्रीपूर्ण माहौल बनाए रखने के लिए चिढ़ाने में शामिल हो जाए कि बच्चे तो चिढ़ा ही रहे हैं, आप भी जाकर चिढ़ाने लगे, तो ऐसा भी गलत है। साथियों के बीच हानिकारक चिढ़ाने के रूप में अनदेखा अनदेखा करना भी गलत है। तो सही आंसर होगा चिढ़ाने को रोकने के लिए तुरंत हस्तक्षेप करें और छात्रों को सम्मानजनक व्यवहार के बारे में शिक्षित प्रदान शिक्षित करें। नेक्स्ट है, छात्रावासों में निम्नलिखित में से किस सुरक्षा उपाय का उद्देश्य विरोध विशेष रूप से दुर्घटनाओं और चोटों को रोकना है? ए है नियमित अग्नि अभ्यास, बी है रात में छात्रों को उनके कमरे में बंद कर देना, सी है बाहरी क्षेत्रों तक पहुंच सीमित करना और डी है छात्रों के सामाजिक मेलजोल को प्रतिबंधित करना। सुरक्षा उपाय, सुरक्षा उपाय का उद्देश्य विशेष रूप से दुर्घटनाओं और चोटों से बचाना है, यानी कि किसका उपाय? दुर्घटनाओं से और चोटों से बचाना है। छात्रों को सामाजिक मेलजोल के प्रतिबंधित करेंगे, सामाजिक मेलजोल से प्रतिबंधित करेंगे, समाज से अलग कर देंगे तो फिर उनका सामाजिक विकास कैसे होगा फिर? तो ये तो गलत बात है। तो यह बाहरी क्षेत्रों तक पहुंच सीमित करना, पहुंच सीमित करेंगे तो फिर वहीं भी समस्या आएगी। छात्रों को उनके कमरे में बंद कर दें और छात्रों को बंद कर दें, बाहर निकलने ही ना दें, तो ये नहीं सही है। तो नियमित अग्नि अभ्यास कराएं ताकि उन्हें पता चले कि अग्नि से कैसे निपटना है। छात्रावास के संदर्भ में बुलिंग और यौन उत्पीड़न के बीच प्राथमिक अंतर क्या है? ऑप्शन ए है बुलिंग में शारीरिक क्षति शामिल होती है जबकि यौन उत्पीड़न पूरी तरह से मौखिक होता है। बी है बुलिंग हमेशा जानबूझकर होता है जबकि यौन उत्पीड़न अनजाने में भी हो सकता है। सी है बुलिंग किसी व्यक्ति के लिंग पर निर्देशित होता है जबकि यौन उत्पीड़न उनके व्यवहार पर निर्देशित होता है। डी है बुलिंग आमतौर पर दोहराया और आक्रामक व्यवहार होता है जबकि यौन उत्पीड़न में अवांछनीय यौन प्रयास या टिप्पणियां शामिल होती हैं।
तो बुलिंग में शारीरिक क्षति शामिल है, जरूरी नहीं कि शारीरिक क्षति शामिल हो, हो सकता है चिढ़ा रहा हो तो <clears throat> चिढ़ा रहा हो या ब्लैकमेल कर रहा हो तो अभी शारीरिक क्षति तो नहीं है ना, तो ये जरूरी नहीं है। बुलिंग हमेशा जानबूझकर होता है, जबकि यौन उत्पीड़न अनजान, यौन उत्पीड़न अनजाने में कैसा होता है? बुलिंग तो जानबूझकर होता है, सही बात है, लेकिन यौन उत्पीड़न अनजाने में कैसे होगा? बुलिंग किसी व्यक्ति के लिंग पर निर्देशित करता है, जबकि यौन उत्पीड़न उनके व्यवहार पर निर्देशित करता है। जरूरी नहीं है कि लिंग पर निर्देशित करे, बच्चे भी तो पुरुष भी तो पुरुष को बुलिंग कर सकता है। तो ऑप्शन डी है, बुलिंग आमतौर पर दोहराया और आक्रामक व्यवहार होता है, यानी कि बार बार किसी को चिढ़ाना, चिढ़ाएंगे तो बार बार चिढ़ाएंगे, तो वो आमतौर पर आक्रामक व्यवहार और दोहराया जाने वाला व्यवहार होता है, जबकि यौन उत्पीड़न में अवांछीय यौन प्रयास या टिप्पणियां शामिल होती हैं। छात्रों में भावनात्मक सुरक्षा सुनिश्चित करना क्यों आवश्यक है? ए है, इससे छात्रावास की प्रतिष्ठा बढ़ती है। बी है, यह छात्रों को शैक्षणिक रूप से बेहतर प्रदर्शन करने में मदद करता है। सी है, यह दुर्घटना और चोटों से बचाता है। डी है, यह छात्रों के मानसिक और भावनात्मक कल्याण को बढ़ावा देता है, जिससे सीखने का अनुकूल माहौल बनता है। यह दुर्घटनाओं और चोटों से बचाता है। भावनात्मक सुरक्षा दुर्घटना और चोटों से कैसे बचाएगा? यह छात्रों को शैक्षणिक रूप से बेहतर प्रदर्शन करने में मदद करता है, कुछ हद तक सही भी है। भावनात्मक सुरक्षा शैक्षणिक प्रदर्शन करने में मदद भी करता है, कुछ हद तक सही भी है। इसे छात्रावास की प्रतिष्ठा बढ़, छात्र प्रतिष्ठा से कोई मतलब नहीं है। तो है, यह छात्रों के मानसिक और भावनात्मक, मानसिक और भावनात्मक कल्याण को बढ़ावा देता है, जिससे सीखने का अनुकूल माहौल बनता है। इसीलिए तो सीखने का अनुकूल माहौल बनता है तो शैक्षणिक रूप से बेहतर प्रदर्शन में मदद मिलती है। तो दोनों सही है, ये भी सही है और ये भी सही है, लेकिन सबसे ज़्यादा डी सही है। एक छात्रावास शैक्षिक तनाव और चिंता के साथ आपके पास आता है, विद्यार्थी की मदद के लिए आपको क्या करना चाहिए? ऑप्शन ए है, विद्यार्थी को सख्त होने और तनाव से निपटने के लिए कहें। बी है, छात्रों को उनकी पढ़ाई में मदद करने के लिए एक शिक्षक की सिफारिश करें। सी है, सहानुभूतिपूर्वक सुनें, भावनात्मक समर्थन प्रदान करें और उन्हें परामर्शदाता से बात करने का सुझाव दें। डी है, यदि छात्र दबाव नहीं झेल सकते तो उन्हें पढ़ाई छोड़ने की सलाह दें। ऐसा नहीं बात है, ऐसा गलती नहीं करेंगे कि दबाव नहीं झेल सकते तो पढ़ाई छोड़ दो भाई, कल से पढ़ाई ही मत करो। छात्रों को उनकी पढ़ाई में मदद करने के लिए शिकायत शिक्षक की जरूरत नहीं, शिक्षक की जरूरत यहाँ कहाँ ला रही है। विद्यार्थी को सख्त होने और तनाव से निपटने के लिए अगर खुद ही निपट लेता तो आपके पास क्यों आता? तो ऑप्शन सी है, सहानुभूतिपूर्वक सुने उसकी बातों को, भावनात्मक समर्थन प्रदान करें और उन्हें अगर जरूरत पड़े तो परामर्शदाता से बात करने का सुझाव दें, और नहीं जरूरत पड़े तो खुद ही निपट जाएं, खुद ही निपटा दें उस काम को।
रात्रि के समय छात्रावास में बच्चों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपाय आवश्यक है? यह है, शांत वातावरण बनाए रखने के लिए सभी लाइटें बंद कर दें। बी है, नामित कर्मचारी रात्रिकालीन गश्त करते रहें। सी है, बच्चों का पर्यवेक्षक के बिना स्वतंत्र रूप से घूमने की अनुमति दें। और डी है, बच्चों को पूरी रात उनके कमरे में बंद रखना, पूरी रात उनके कम... नेक्स्ट है, हॉस्टल में यौन सुरक्षा यौन सुरक्षा और जागरूकता पर नियमित कार्यशालाएं आयोजित करने का प्रमुख कारण क्या है? ऑप्शन ए है, संस्थान के वार्षिक गतिविधियों कोटा पूरा करने के लिए। बी है, अनुचित व्यवहार के परिणामों के बारे में छात्रों को जागरूक करने के लिए। सी है, उनके अधिकारों और समीक्षाओं के बारे में जान ज्ञान से सशक्त करने के लिए। डी है, हॉस्टल के कर्मचारियों को नवीनतम प्रवृत्तियों पर आधारित रखने के लिए। उन्हें उनके अधिकारों और समीक्षाओं के बारे में ज्ञान से सशक्त करने के लिए ये कार्यशालाएं आयोजित करनी चाहिए। अनुचित व्यवहार के परिणामों में छात्रों को जागरूक करने के लिए, अनुचित व्यवहारों के परिणामों पर क्या जागरूक, उसके इस ये भी सही है कुछ हद तक। संस्थान के वार्षिक गतिविधियों को कोटा पूरा करने के लिए, कोटा पूरा करने के लिए तो नहीं हो सकता है। <clears throat> हॉस्टल के कर्मचारियों को नवीनतम प्रवृत्तियों पर आधारित रखने के लिए, आधारित रखने के लिए भी नहीं है। ये सही है थोड़ा सा, लेकिन ज़्यादा सही सी है, तो सी को ही आंसर देंगे। <clears throat> नेक्स्ट है, छात्रावास में महिला छात्रों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए वार्डन क्या उपाय कर सकता है? ऑप्शन ए है, दिन के दौरान महिला सुरक्षा गार्ड नियुक्त करना। बी है, अंधेरे के बाद महिला छात्रों की गतिविधियों पर प्रबंध लगाना, प्रतिबंध लगाना। सी है, महिला विद्यार्थियों को बाहरी गतिविधियों में भाग लेने पर प्रतिबंधित लगाना। और डी है, लैंगिक समानता को बढ़ावा देना और सभी छात्रों के लिए एक सुरक्षित वातावरण प्रदान करना। तो दिन के दौरान महिला सुरक्षा गार्ड नियुक्त करना, इसका तो कोई मतलब है नहीं। अंधेरे के बाद महिला छात्रों गतिविधि पर प्रतिबंध लगा देंगे, प्रतिबंध लगा देते कि उनका सामाजिक विकास नहीं हो पाएगा। महिला विद्यार्थियों को बाहरी गतिविधियों में भाग लेने पर, बाहरी गतिविधि पर, किसी भी बाहरी गतिविधि में भाग लेने पर आप प्रतिबंध नहीं लगा सकते, सामाजिक विकास के लिए भी जरूरी है। तो सही ऑप्शन है लैंगिक समानता को बढ़ावा देना और सभी छात्रों के लिए एक सुरक्षित वातावरण प्रदान करना। ऐसी स्थिति में जहां एक छात्र ने बार बार बुलिंग की घटनाओं की सुरक्षा सूचना दी है, आंतरिक जांच करने के बाद अधीक्षक का अगला कदम क्या होना चाहिए? ऑप्शन ए है बुलीज को निजी रूप से बात करें और उससे बंद करने के लिए कहें। बी है स्कूल की उच्च प्राधिकारियों और सलाहकार विभाग को सूचित करें। सी है दयालुता में महत्व की चर्चा करते हुए सामान्य सभा की मेजबानी करें। और डी है बुलिज किए गए छात्र का कमरा बदल दें।
बुलिज को निजी रूप से बात करें और उनसे बंद करने के लिए कहें, सिर्फ इस प्रकार कहेंगे तब तो नहीं करेगा। स्कूल की कमी, उस स्कूल की उच्च प्राधिकारियों और सलाहकार विभाग को सूचित करें, सूचित करना तो ठीक है। दयालुता में महत्व की चर्चा करते हुए समानता सभा की मेजबानी करें, ये भी कुछ हद तक ठीक है, लेकिन सिर्फ दयालुता में महत्व, दयालुता के महत्व का चर्चा कर, करेंगे तो उसका बुलिज वाला समस्या कैसे समाधान होगा। बुलिज किए गए छात्र का कमरा बदलते, कमरा बदलने से तो कोई समाधान होगा नहीं, तो सबसे अच्छा विकल्प बी है। विशेष जरूरतों वाले छात्रों के लिए हॉस्टल में कमरे आवंटित करते समय सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या है? ऑप्शन ए है आपातकालीन परिस्थितियों के लिए निकास बिंदुओं के पास समीपता। ऑप्शन बी है उन्हें भूमि तल के कमरे में आवंटित करना। सी है सुनिश्चित करना कि उनके सहकर्मी वहीं शैक्षिक वर्ष के हैं। और डी उन्हें हॉस्टल प्रशासनिक कार्यों के पास, कार्यालय के पास रखना। विशेष जरूरतों वाले छात्रों के लिए, विशेष जरूरतों वाले छात्रों में हॉस्टल में कमरे आवंटित करते समय सबसे महत्वपूर्ण क्या है? विशेष जरूरतों वाले का मतलब कि जिन्हें विशेष प्रकार से जरूरत है, यानी कि जो दिव्यांग दिव्यांग हैं इस प्रकार के छात्र, तो उन्हें क्या करेंगे? आपातकालीन परिस्थितियों के लिए निकास बिंदुओं के पास रखना, ये सही है। उन्हें भूमि तल के कमरे में आवंटित करना, उन्हें भूमि तल के कमरे में आवंटित करना, ये भी कुछ हद तक सही है कि उन्हें नीचे वाला कमरा दें, ऊपर चढ़ने की जरूरत न पड़े, ये कुछ हद तक सही है। सुनिश्चित करना कि उनके सहकर्मी वहीं शैक्षणिक, वहीं शैक्षिक वर्ष के हैं। अगर शैक्षिक वर्ष के उनके आसपास के कर्मचारी, सॉरी कर्मचारी नहीं, छात्र उनके साथ हैं, तो ये भी कुछ हद तक सही है। उन्हें हॉस्टल प्रशासनिक कार्यालयों के पास, ये एक तो बिल्कुल सही नहीं है, कार्यालयों के पास रह के क्या करेंगे, तो ये सही नहीं है। बाकी सब तीनों सही हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा सही है आपातकालीन परिस्थितियों के लिए निकास बिंदुओं के पास समीपता बनाए रखना, जिससे कि कोई भी आपात परिस्थिति हो तो वह बाहर निकल सके, क्योंकि विशेष प्रकार का दिव्यांग व्यक्ति है ना वो, इसलिए उसे विशेष सुरक्षा देनी जरूरी है। हॉस्टल के इलेक्ट्रॉनिक सुरक्षा प्रणाली, इलेक्ट्रॉनिक सुरक्षा प्रणाली को साइबर हमलों के खिलाफ संवेदनशीलता का मूल्यांकन करने में निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण सबसे कम प्रभावी होगा? ऑप्शन ए है संवेदनशीलता स्कैनिंग उपकरण, बी है प्रवेश परीक्षण उपकरण, सी है सोशल मीडिया मॉनिटरिंग उपकरण और डी है नेटवर्क मॉनिटरिंग उपकरण। सही ऑप्शन होगा सोशल मीडिया मॉनिटरिंग उपकरण। इलेक्ट्रॉनिक्स प्रणाली को, सुरक्षा प्रणाली को साइबर हमलों के खिलाफ संवेदनशीलता का मूल्यांकन करने में संवेदनशीलता का स्कैनिंग उपकरण, प्रवेश परीक्षण ये गलत है। नेटवर्किंग मॉनिटरिंग, नेटवर्किंग से कोई मतलब नहीं है, तो सोशल मीडिया का मॉनिटरिंग उपकरण।
ये सुरक्षा प्रणाली के लिए ठीक ठाक है। निम्नलिखित में से कौन सा उपाय हॉस्टल में चोरियों को रोकने के लिए सबसे कम प्रभावी है? सबसे कम प्रभावी, चोरियों को रोकने के लिए सबसे कम प्रभावी। छात्र कक्षों में अचानक जांच करना, अचानक जांच करेंगे तो थोड़ा सा डर बना रहेगा, तो ये तो प्रभावी है। छात्रों को व्यक्तिगत लाकर प्रदान करना, ये तो बहुत अच्छा प्रभावी है। छात्रों को कुंजी या पहुंच कार्ड साझा न करने के महत्व को सिखाना, ये भी सही है। मूल्यांकन सामग्री को एक सामान्य भंडारण क्षेत्र में रखवा देना। अगर मूल्यवान मूल्य मूल्यवान सामग्री को, जो मूल्यवान सामग्री को उसको सामान्य क्षेत्र, सामान्य भंडारण क्षेत्र में रखवा देंगे। सामान्य क्षेत्र का मतलब जहाँ सबकी पहुंच हो जाती है, तो सामान्य भंडारण क्षेत्र में रखवा देंगे तब तो कोई भी पहुंच जाएगा। और एक तो मूल्यवान है, दूसरे सामान्य भंडारण क्षेत्र में रखवा रहे हैं, तब ये कैसे चोरी को, चोरी तो होने का ये और खतरा हो जाएगा। हॉस्टल के एक छात्र लापता हो जाए तो अधीक्षक का तुरंत प्रतिक्रिया क्या होनी चाहिए? ऑप्शन ए है किसी भी क्रियावली को लेने से पहले 24 घंटे प्रतीक्षा करें। 24 घंटे प्रतीक्षा नहीं करना है, क्यों करेंगे? छात्र तुरंत प्रतिक्रिया यहाँ कर कह रहा है कि तुरंत प्रतिक्रिया क्या होगी, आप 24 घंटे कह रहे हैं प्रतीक्षा करेंगे, ऐसा नहीं होता। छात्र के दोस्तों को सूचित करें, खोज में उनकी मदद मांगे। पता चलेगा एक छात्र लापता हुआ है और छात्रों को दोस्तों को तो बोलेंगे कि चलो खोजो, तो वो भी जाएंगे, दो चार उसमें से भी लापता हो जाएंगे। तो एक तो गया ही लापता और, और लापता हो जाएंगे और भारी बोझ हो जाएगा, तो ऐसा नहीं करेंगे। पुलिस और संस्था के उच्च प्राधिकारियों को सूचित करेंगे, ये सही है। किसी को सूचित किए बिना पूरे हॉस्टल के व्यक्तिगत रूप से खोज करेंगे। किसी को सूचित किए बिना क्यों, चोरी चोरी क्यों? ऑप्शन सी सही है। किस रणनीति से छात्रावास छात्रों में भावनात्मक सुरक्षा की बढ़ा को बढ़ावा नहीं मिलता है? ऑप्शन ए है अध्ययन के घंटों के दौरान एक सख्त बातचीत नहीं, एक सख्त बातचीत नहीं नीति। बी है नियमित मानसिक स्वास्थ्य कार्यशाला। सी है पुराने और छो, छोटे छात्रों को जोड़ने वाले एक मार्गदर्शक कार्यक्रम बनाना। और डी है एक गोपनीय मार्गदर्शन सेवा प्रदान करना। नियमित मानसिक स्वास्थ्य कार्यशाला, अगर नियमित मानसिक स्वास्थ्य कार्यशाला देंगे तो मानसिक रूप से अर्थात भावनात्मक संरक्षण तो नहीं मिलेगा। सी है पुराने और छोटे छात्रों को जोड़ने वाली एक मार्गदर्शक कार्यान्वयन करना, तो भी भावनात्मक सुरक्षा मिलेगा इन्हें। और डी है एक गोपनीय मार्गदर्शन सेवा प्रदान करना। मार्गदर्शन सेवा प्रदान करेंगे तो मार्गदर्शन जब देंगे तो भावनात्मक सुरक्षा तो मिल ही जाएगा। ये है अध्ययन के घंटों के दौरान एक सख्त बातचीत नहीं, सख्त रूप से कहेंगे कि बातचीत नहीं, तो क्या होगा ये ये गलत है, यानी कि ये बढ़ावा नहीं मिलता है इससे, तो यही ऑप्शन हो जाएगा, नहीं वाला ही पूछा है तो ये ऑप्शन हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा ऑप्शन ए।
छात्रावास में छात्रों की भावनात्मक सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए कौन सा उपाय आवश्यक है? ऑप्शन ए है अधिक सीसीटीवी कैमरे इंस्टॉल करना, बी है नियमित मार्गदर्शन सत्र आयोजित करना और छात्रों को चिंताओं को व्यक्त करने के लिए एक मंच बनाना, बी सी है केवल छात्रों को मुलाकात के समय अपने माता पिता से मिलने की अनुमति देना, और डी है एक निश्चित समय के बाद छात्रावास के द्वारों को ताले लगा हुआ रखना। कौन सा उपाय आवश्यक है? अत्यधिक सीसीटीवी कैमरे इंस्टॉल करना। अत्यधिक सीसीटीवी का कोई मतलब तो नहीं है नहीं, हाँ जितना जरूरत है उतना इंस्टॉल करते हैं तब तो सही है, लेकिन बोल रहा है कि अधिक सीसीटीवी कैमरे तो कोई विशेष मतलब है नहीं इसका। केवल छात्रों को मुलाकात के समय अपने माता केवल मुलाकात के समय अपने माता पिता से मिलने देना और नहीं मिलने देना तो ये भी गलत बात है। एक निश्चित समय के बाद छात्रावास के द्वारों को ताले लगा हुआ रखना, ये कुछ हद तक लिमिट है, सही है, लेकिन पूरा सही नहीं है। नियमित मार्गदर्शन सत्र आयोजित करना और छात्रों को चिंताओं को व्यक्त करने के लिए एक मंच प्रदान करना। अगर छात्राओं को के चिंताओं को व्यक्त चिंताओं को व्यक्त करने के लिए एक मंच प्रदान करेंगे और छात्र आपसे बातों को शेयर कर पाएंगे तो उन्हें भावनात्मक सुरक्षा मिल जाएगी। और छात्र खुद ही अगर आपसे डरेगा और अपनी बातों को आपसे शेयर नहीं कर पाएगा तो उसे क्या भावनात्मक सुरक्षा मिलेगी। तो सबसे अच्छा है एक मंच प्रदान करो जिससे छात्र अपनी बात आपको आप तक शेयर कर पाए। छात्रावास सेटिंग में संघर्ष समाधान को प्राथमिकता देनी चाहिए। ए न्याय के मुकाबले में गति, बी है स्पष्टता के मुकाबले में लोकप्रियता, सी है त्वरित सजा और डी है लोकप्रियता के मुकाबले में न्याय। सही ऑप्शन है लोकप्रियता के मुकाबले में न्याय, यानी कि संघर्ष समाधान। तो लोकप्रियता के मुकाबले में न्याय, त्वरित सजा, त्वरित सजा, स्पष्टता के मुकाबले में लोकप्रियता, न्याय के मुकाबले में गति, यानी कि सब सही है, लेकिन सबसे सही डी है कि लोकप्रियता के मुकाबले में न्याय हो, यानी कि न्याय को प्रेफरेंस दिया जाए लोकप्रियता से अधिक। किसी छात्रावास में छात्रों को उनके शैक्षणिक कार्यक्रमों या पाठ्यक्रमों के आधार पर अलग करना किन परिस्थितियों में उचित हो सकता है? ऑप्शन ए है छात्रों के बीच सहयोग और टीम वर्क को बढ़ावा देना, ऑप्शन बी है प्रतिस्पर्धी माहौल बनाना, ऑप्शन सी है विशिष्ट कार्यक्रम संबंधी आवश्यकताओं को समायोजित करने के लिए, और ऑप्शन डी है सख्त अनुशासन अनुशासन लागू करना। छात्रावास में उनके शैक्षणिक कार्यक्रमों या पाठ्येतर के आधार पर अलग करना किन स्थितियों में उचित हो सकता है? छात्रों के बीच सहयोग और टीम वर्क को बढ़ावा देना, जब अलग ही हो जाएगा तो सहयोग और टीम वर्क को बढ़ावा कैसे देगा? विशिष्ट कार्यक्रम संबंधी आवश्यकताओं को समायोजित करने के लिए, विशिष्ट कार्यक्रम संबंधी आवश्यकताओं का समायोजित कैसे कर पाएगा जब अलग हो जाएगा तो? सख्त अनुशासन में लागू करने के लिए ये भी नहीं है। प्रतिस्पर्धी माहौल बनाने के लिए ये सही है।
जैसे एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम में बैठ रहे हैं तो अलग कर देंगे आप सब, आप दूर दूर कर देंगे, अलग कर देंगे सबको, तो सबका अपना अपना जो जो क्वेश्चन लिखना होगा वो लिखेंगे, तो एक प्रकार का प्रतिस्पर्धी माहौल बनेगा। और एक ही मिला देंगे तो सब एक दूसरे की हेल्प करके लिख लेंगे, पता नहीं चलेगा कौन कितना जानता है कौन कितना नहीं जानता है। एक छात्रावास में छात्रों को राष्ट्र, ये मैंने सिर्फ उदाहरण दिया है, ये एग्जाम लेना इत्यादि वार्डन का काम नहीं है। छात्रों को राष्ट्रीयता या जातीयता के आधार पर अलग करने का संभावित नुकसान क्या है? एक छात्रावास में छात्रों को राष्ट्रीयता या जातीयता के आधार पर अलग करने का संभावित नुकसान क्या हो सकता है? ऑप्शन ए है सांस्कृतिक आदान प्रदान और विविधता को बढ़ावा देना, बी है अधिक समावेशी वातावरण बनाना, सी है रूढ़िवादिता और पूर्वाग्रह को मजबूत करना, और डी है विद्यार्थियों में अपनेपन की भावना को बढ़ाना। तो छात्रावास में राष्ट्रीयता के आधार पर और जातीयता के आधार पर अगर बच्चों को अलग अलग संभावित करेंगे तो इसका संभावित नुकसान यह होगा कि रूढ़िवादियां और अधिक बढ़ेंगी। एक तो समाज में पहले से व्याप्त हैं, दूसरे में आप भी उसे अनुमति देंगे तो रूढ़िवादियां और अधिक हो जाएंगी। बिना किसी वैध कारण के छात्रावास में छात्रों को अलग रखने का संभावित परिणाम क्या हो सकता है? ऑप्शन ए है समुदाय और अपनेपन की भावना में वृद्धि, बी है शैक्षणिक प्रदर्शन में सुधार, सी है भेदभाव और बहिष्कार की भावना, और डी है प्रतिस्पर्धी और प्रेरणा में वृद्धि। भेदभाव और बहिष्कार की भावनाएं हो सकती हैं। भेदभाव और बहिष्कार की भावनाएं अगर अलग रखने का छात्र किसी वैध कारण के छात्रावास में छात्रों को अलग अलग रखते हैं तो उनके बीच भेदभाव बढ़ेगा और बहिष्कार की भावना बढ़ेगी। अलग रखने बिना मतलब का अगर अलग रखेंगे तो वही बात है, फिर से रूढ़िवादियां बढ़ जाएगी। छात्रावास के छात्रों में छात्रावास के छात्रों में अपनेपन और समावेशन की भावना पैदा करने के लिए क्या किया जाना चाहिए? ऑप्शन ए है छात्रों के बीच प्रतिस्पर्धा को प्रोत्साहित करें, बी है रुचियों के आधार पर विशिष्ट समूह बनाएं, सी है सामाजिक कार्यक्रम आयोजित करने से बचें, और डी है टीम वर्क, विविधता और व्यक्तिगत मतभेदों के प्रति सम्मान को बढ़ावा देना। अपने पर और समावेशन की भावना पैदा करने के लिए क्या करेंगे? छात्रों के बीच प्रतिस्पर्धा को बढ़ा प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देंगे तो इसे अपने अपनेपन कैसे बढ़ेगा, समावेशन कैसे होगा? रुचियों के आधार पर विशिष्ट समूह बनाएं, रुचियों के आधार पर बनाएंगे तो फिर इससे भी अपनेपन कैसे होगा? सामाजिक कार्यक्रम आयोजित करने से बचें। सामाजिक कार्यक्रम आयोजित करना तो सही बात है, लेकिन बचेंगे उससे कार्यक्रम आयोजित करने से तो फिर कहाँ से अपनेपन बढ़ेगा जब एक दूसरे से मिले।
एक दूसरे के संस्कार को ही समझ ना पाए। टीम वर्क, विविधता और व्यक्तिगत मतभेदों के प्रति सम्मान को बढ़ावा देना। हाँ, अगर सम्मान को बढ़ावा देंगे तो इससे अपनेपन की भावना बढ़ेगी। टीम वर्क, विविधता और व्यक्तिगत मतभेदों के प्रति अगर सम्मान देंगे तो इससे अपनेपन की भावना बढ़ेगी। इसका कुछ मतभेद और है किसी और का, आपका कोई मतभेद और है, आप उसके मतभेद को सम्मान देते वो आपके मतभेद को सम्मान देता है, तो अपनेपन की भावना बढ़ेगी इससे। शारीरिक अलगाव के अलावा छात्रावास में पुरुष और महिला छात्रों के अलगाव को प्रभावी ढंग से सुनिश्चित करने के लिए क्या उपाय किए जा सकते हैं? ए है साझा सुविधाओं तक अप्रतिबंधित पहुंच की अनुमति देना, बी है पुरुष और महिला छात्रों के लिए सख्त कर्फ्यू लागू करना, सी है एकीकरण को प्रोत्साहित करने के लिए मिश्रित लिंग वाले रूममेट नियुक्त करना, और डी है लिंग के बीच आपसी सम्मान और समझ को बढ़ावा देना। सही, सबसे सही आंसर यही है, लिंग के बीच आपसी सम्मान और समझ को बढ़ावा देना, यही सही है, बढ़ावा देना। अगर साझा सुविधाओं तक अप्रतिबंधित पहुंच कर प्रदान करेंगे तो इसे प्रभावी ढंग से सुनिश्चित कैसे कर पाए? अलगाव को कैसे सुरक्षित होगा? अलगाव को सुनिश्चित करना है ना छात्रों के अलगाव को प्रभावी ढंग से सुनिश्चित करने के लिए, तो अलगाव को सुरक्षित सुनिश्चित करना अलग अलग करना है, तो साझा सुविधाओं तक अप्रतिबंधित पहुंच देंगे तो साझा सुविधाओं तक जब सभी पहुंचेंगे तो फिर इसमें कैसा अलगाव? पुरुष और महिला छात्रों के लिए सख्त कर्फ्यू लगाना, कर्फ्यू लगाना तो कोई मतलब ही नहीं यहाँ पर। एकीकरण को प्रोत्साहित करने के लिए मिश्रित लिंग वाले रूममेट नियुक्त करना, मिश्रित वाले मिश्रित लिंग वाले रूममेट नियुक्त कर दिए, पता चला कल कोनो शादी कर लिया रातों रात, है? तो एक वो भी एक समस्या हो जाएगी। फायर अलार्म जैसी आपात स्थिति के दौरान hostel warden को पहला कदम क्या उठाना चाहिए? यानी कि फायर अलार्म, फायर अलार्म बजा है कि कहीं आग लग गई है, वो सेंस करके अलार्म जो बजता है तो फायर अलार्म बज गया है। ऑप्शन ई है स्थानीय अग्निशमन विभाग को कॉल करें। एफ है अलार्म के कारण की जांच करें। सी है सभी निवासियों को तुरंत हटा दें, और डी है छात्रावास प्रबंधन को, आगे कट गया है कि छात्रावास प्रबंधन को क्या करना है। तो सबसे पहला कदम, फायर अलार्म बजा है, सबसे पहला कदम क्या होना चाहिए? स्थानीय शमन को बुलाएंगे, सही बात है, लेकिन पहला कदम ये तो है नहीं। अलार्म के कारण की जांच भी करेंगे वो भी सही है, लेकिन पहला कदम यह नहीं, पहला कदम यह है कि जितने भी हैं बच्चे सबको तुरंत हटाओ पहले, क्योंकि फायर अलार्म है, आग की संभावना है, तो पहले तुरंत हटाओ, उसके बाद जांच वाँच होती रहेगी।
निम्नलिखित में से कौन सा उपाय यौन शोषण से बच्चों की रक्षा के लिए hostel warden द्वारा कार्यान्वित करना आवश्यक है? ऑप्शन ए है बच्चों को अपने निजी अनुभवों के बारे में गुप्त रहने के लिए प्रोत्साहित करना। बी है यह सुनिश्चित करना कर्मचारियों की नियुक्ति से पहले उचित स्क्रीनिंग हो। सी है बच्चों और उनके माता पिता के बीच संवाद को सुनिश्चित कर सीमित करना। और डी है बच्चों के साथ काम करने वाले स्वयंसेवकों के लिए पृष्ठभूमि की जांच से बचना। सही आंसर है यह सुनिश्चित करना कर्मचारियों की नियुक्ति से पहले उचित स्क्रीनिंग हो। उचित स्क्रीनिंग होगी तो सुरक्षा उपाय यौन शोषण से बच्चों के लिए एक hostel warden द्वारा कार्यान्वित आवश्यक उपाय में से ए, एक है। बाकी सभी हैं। आपात स्थितियों में स्कूल और हॉस्टल बसों में सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपाय सही है? हॉस्टल, स्कूल और हॉस्टल बसों में ए है नियमित रख रखाव और वाहन की सुरक्षा जांच। बी है केवल नई बसों की केवल नई बसों को छात्र परिवहन के लिए नियुक्त करना। सी है प्रति बस 50 से अधिक छात्रों की क्षमता होना। और डी है छात्रों का मनोरंजन करने के लिए बसों में तेज संगीत प्रणाली लगाना। छात्रों को मनोरंजन करने के लिए तेज संगीत प्रणाली यानी कि डीजे बजा देंगे तब तो नाचते हुए जाएंगे और बस कूद कूद के बस भी तोड़ देंगे आपका। सी है प्रति बस 50 से अधिक छात्रों की क्षमता होना चाहिए और ये क्षमता कितना होना चाहिए तो बस पर डिपेंड करता है ना, इस प्रकार से कैसे बताया जाता है कितना जा सकता है, वो बस पर डिपेंड करता है कितनी बड़ी बस है, कितनी चौड़ी बस है इत्यादि। केवल नई बसों को परिवहन के लिए नियुक्त करना, केवल नई बसों को नियुक्त करेंगे, रोज रोज नई बसें लाएंगे तब तो बर्बाद हो जाएंगे बसें लाते लाते, तो केवल नई बसों को नहीं लाया सकता है। नियमित रख रखाव और वाहन की जांच करके ये कार्य पूरा किया जा सकता है। हॉस्टल में त्यौहार समारोह की योजना बनाते समय बच्चों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे महत्वपूर्ण उपाय है? ऑप्शन ए है बिना देख रेख के आतिशबाजी करना। बी है सुनिश्चित करना कि सभी सजावटी रोशनी सुरक्षा मानकों का पालन करें। सी है संभावित एलर्जी के लिए जांच किए बिना भोजन परोसना। डी है बच्चों के लिए उम्र की उचितता पर विचार किए बिना गतिविधियों की योजना बनाना। यानी कि हॉस्टल में त्यौहार समारोह की योजना बनाना है तो आपको क्या करना होगा योजना बनाते समय? सुनिश्चित करना कि सभी सजावटी रोशनी सुरक्षा मानकों का पालन करें, यानी कि जो भी सजावटी फजावटी हो वो सुरक्षा मानकों का पालन करें। ये ना हो कि पटाखे फोड़ने के चक्कर में कोई बम, बहुत बड़ा बम लाकर फोड़ दे और कह रहा है कि पटाखे फोड़ रहे हैं। तो जो सुरक्षा मानक है उन मानकों का पूरी तरह से उपयोग होना चाहिए। बिना देखे रेखे बिना देख रेख के आतिशबाजी करना तो हो ही नहीं सकता है। बिना देख रेख के आतिशबाजी करने का तो ये मतलब है कि पटाखा किसी के, के पटाखा फोड़ा और किसी के मुंह पर फेंक दिया। जैसे होली में रंग फेंकते हैं किसी के मुंह पर, बोलते हैं बुरा ना मानो होली है, तो इसे पटाखा फोड़ेंगे और फेंक देंगे मुंह पर और बोलेंगे बुरा ना मानो त्यौहार समारोह है। तो इस प्रकार का नहीं करना है। संभावित एलर्जी के लिए जांच किए बिना भोजन परोसना, ये तो कोई मतलब ही नहीं यहाँ पर। बच्चों के लिए उम्र की उचितता पर विचार किए बिना गतिविधियों की योजना, बिना विचार किए गतिविधि पर योजना बनाएंगे, ढाई साल के बच्चे को गतिविधि में शामिल करेंगे क्या? छात्रावास के पर्यावरण में दृष्टि दोष वाले बच्चे की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए सबसे अच्छा दृष्टिकोण कौन सा है? दृष्टि दोष वाले बच्चे। ऑप्शन ए है स्थानांतरण में परिवर्तन या खतरों की चेतावनी देने वाले स्पर्शानुभूति वाली फ्लोरिंग की स्थापना करना। बी है दृष्टि दोष वाले बच्चों के केवल कुछ विशेष क्षेत्रों तक सीमित करना। सी है भ्रम की स्थिति पैदा कर सकते हैं, इसलिए किसी भी मौखिक समाचार संचार से बचना। और डी है उन्हें गोधूली के बाद अपने कमरों में रहने के लिए प्रोत्साहित करना। सही आंसर होगा स्थानांतरण में परिवर्तन या खतरों की चेतावनी देने वाले स्पर्शानुभूति वाली फ्लोरिंग की स्थापना करना। स्पर्शानुभूति वाली फ्लोरिंग की स्थापना करना यानी कि स्पर्श करके ही उन्हें पता चल जाए, क्योंकि दृष्टिदोष वाले तो उन्हें दिखाई तो देता नहीं है, तो स्पर्श करके ही उन्हें पता चल जाए, ऐसा स्थापना होना चाहिए। दृष्टिदोष वाले बच्चों को केवल कुछ विशेष क्षेत्रों तक सीमित करना ठीक तो है, लेकिन उन्हें उनके अधिकार का हनन होगा ना ऐसा करेंगे तो, तो इसलिए ऐसा नहीं कर सकते हैं। भ्रम की स्थिति पैदा कर सकते हैं, इसलिए किसी भी मौखिक संचार मौखिक संचार से बचना तो कोई फायदा है नहीं, क्योंकि मौखिक संचार ही तो उन्हें करना है जब दिखाई नहीं देता है तो। उन्हें गोधूली के बाद अपने कमरों में में रहने के लिए प्रोत्साहित करना, अगर गोधूली के बाद अपने कमरे में ही रहेंगे तो बाकी सब कार्यक्रम कैसे होगा। emrs हॉस्टल के संदर्भ में पानी आधारित गतिविधियों के दौरान बच्चों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए सिफारिश की गई विधि कौन सी है? पानी आधारित गतिविधियों के दौरान बच्चों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए सिफारिश की गई विधि। ऑप्शन ए है उचित प्रमाण पत्रों के साथ एक लाइफाई को नियुक्त करना, लाइफ गार्ड को नियुक्त करना। बी है केवल दिन के उजाले में पानी की गतिविधियों की अनुमति देना। सी है व्यवहारिक अभ्यासों के बिना बच्चों को पानी के खतरों के बारे में शिक्षित करना। और डी है सभी पान सभी पानी से संबंधित गतिविधियों पर प्रतिबंध लगाना। तो सही ऑप्शन होगा ए, उचित प्रमाण पत्रों के साथ लाइफ गार्ड को नियुक्त करना, यही सही होगा, बाकी सब तो बेकार के हैं।
हॉस्टल परिसर में आग की स्थिति में पता लगाने और चेतावनी देने के लिए मुख्यतः किस प्रणाली का उपयोग किया जाता है? आग की स्थिति में पता लगाने और चेतावनी देने के लिए। ए है अनधिकृत प्रवेश पता लगाने वाली प्रणाली आईडीएस, बी है बंद सर्किट टेलीविजन सीसीटीवी, सी है अग्निशमन अलार्म प्रणाली और डी है प्रवेश नियंत्रण प्रणाली। सही ऑप्शन अग्निशमन अलार्म प्रणाली होगा, अग्निशमन अलार्म सिस्टम। आग की स्थिति जो ऊपर सीलिंग फैन में लगे रहते हैं उसमें सेंसर लगा होता है और जहां धुआं इत्यादि देखता है, आग संबंधित कोई भी चीज देखता है तो अलार्म ऑटोमेटिक बजने लगता है सेंस करके। प्रवेश नियंत्रण प्रणाली कर नहीं सकते, ये तो कर ही नहीं सकते कि आग लगने की संभावना है इसलिए तुम अंदर नहीं जाओगे, ये तो कोई बात नहीं है ना। बंद सर्किट टेलीविजन यानी कि सीसीटीवी जो लगा है उसको बंद कर दो, बंद करके रखो, ये कोई मतलब है नहीं। अनधिकृत प्रवेश पता लगाने वाली प्रणाली अनधिकृत है, अधिकृत होता तो एक बार सोचते भी, लेकिन अनधिकृत है कोई मतलब नहीं है। तो ऑप्शन सी अग्निशमन अलार्म प्रणाली यही सही है। छात्रावास में जल प्रदूषण के जोखिम का आकलन करते समय कौन सा कारक महत्वपूर्ण नहीं माना जाता है? महत्वपूर्ण नहीं माना जाता है। ऑप्शन ए है जल का स्रोत, ऑप्शन बी है जल कंटेनरों का रंग, ऑप्शन सी है जल की संग्रहण स्थिति और ऑप्शन डी है छात्रावास के भीतर जल की वितरण प्रणाली। कौन सा महत्वपूर्ण कारक नहीं माना जाता है जल प्रदूषण के जोखिम को कर करने के लिए? अगर जल प्रदूषण में के जोखिम कंटेनरों का रंग कैसा है, कंटेनर किस प्रकार का रंग है, किस प्रकार के रंग का है, हरा है, लाल है, पीला, इससे क्या मतलब है? जल के बाहर से किस प्रकार से कंटेनर रंगा हुआ है, अंदर जल से क्या फर्क पड़ता है? कुछ फर्क नहीं पड़ता है, तो ये नहीं होगा। गतिशीलता में बाधा वाले बच्चों के लिए आपातकालीन निकासी प्रक्रियाओं को डिजाइन करते समय किस विचार को महत्वपूर्ण माना जाता है? ऑप्शन ए है केवल दृश्य सिग्नल का उपयोग करना अलार्म के लिए, ऑप्शन बी है सुनिश्चित करना कि सभी निकास सीढ़ियां हों, सी है निकासी के लिए अतिरिक्त समय प्रदान करना और डी है सभी परिस्थितियों में सहायता के लिए एक साथी नियुक्त करना। सही ऑप्शन होगा सी, निकासी के लिए अतिरिक्त समय प्रदान करना, यानी गतिशीलता में बाधा वाले बच्चों के लिए आपातकालीन निकासी प्रक्रियाओं को डिजाइन करते समय क्या विचार, गतिशीलता में बाधा यानी कि गतिशीलता में बाधा नहीं, गति में बाधा होती है, मतलब कि उनका पैर अच्छे से नहीं काम हो सकता, लंगड़े हो बेचारे, तो गतिशीलता में बाधा है उनके पास। तो गतिशीलता में जब बाधा है तो उनके लिए क्या जरूरी है? निकास के लिए अतिरिक्त समय प्रदान करना यही जरूरी है।
हॉस्टल में एक अचानक स्वास्थ्य संकट के दौरान एक छात्र बेहोश हो जाता है। हॉस्टल में एक अचानक स्वास्थ्य संकट के दौरान एक छात्र बेहोश हो जाता है, आपका तुरंत कदम क्या होना चाहिए? ऑप्शन ए है देखें और देखें कि क्या छात्र अपने आप को होश में लाता है। अब देखते रहेंगे कि देखते हैं कि कब अपने आप को होश में लाता है छात्र। घटना के बारे में छात्र के माता पिता को सूचित करें। उस समय तुरंत प्रतिक्रिया है, पूछ रहा है, और तुरंत प्रतिक्रिया उस समय गिरा हुआ है और आप उसके माता पिता को सूचित करेंगे। माता पिता कहाँ हजारों किलोमीटर दूर है, पता नहीं कब आ, तो क्या मतलब है। सी है पहली चिकित्सा प्रदान करें और तुरंत चिकित्सा सहायता के लिए बुलाएं, ये सही है। डी है अन्य छात्रों से अनुरोध करें कि वे स्थिति का सामना करें जब अपने आप सामान्य कार्यों को जारी रखें। छात्रों से अनुरोध करने कोई मतलब है नहीं, तो सी है कि पहली चिकित्सा प्रदान करें और तुरंत चिकित्सा सहायता, चिकित्सा अधिकारी की सहायता लें और चिकित्सा अधिकारी को चिकित्सा के लिए बुलाएं, यही कार्य है, तुरंत प्रतिक्रिया होगी। खेल के मैदान की सुरक्षा निरीक्षण के लिए निम्नलिखित में से एक मुख्य विचार है। ऑप्शन ए है उपकरणों का रंग, बी है बच्चों के बीच उपकरणों की लोकप्रियता, सी है धातु के हिस्सों पर जंग की उपस्थिति और डी है उपकरणों का ब्रांड। सही ऑप्शन होगा सी, धातु के हिस्सों पर जंग की उपस्थिति, खेल के मैदान की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए। अगर धातु के हिस्सों पर जंग की उपस्थिति हो गई तो इसे टिटनेस का खतरा बढ़ सकता है ना, तो ये तो कम से कम नहीं होना चाहिए। सबसे पहली बात तो उपकरणों का ब्रांड होना अच्छी बात है, बच्चों के बीच उपकरणों की लोकप्रियता होना ये भी अच्छी बात है, और उपकरणों का रंग ये कोई विशेष फर्क नहीं पड़ता इससे, हो भी तो भी ठीक, नहीं हो तो भी ठीक, और रंग आकर्षित भी करता है तो होना अच्छी ही बात है, लेकिन धातु के हिस्सों पर जंग की उपस्थिति होगी तो ये अच्छी बात नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा छात्र छात्रावासों में इलेक्ट्रिकल सुरक्षा सुनिश्चित करने के मानक अभ्यास नहीं है? ऑप्शन ए है नुकसान के लिए इलेक्ट्रिकल कार्ड की नियमित जांच, बी है छात्रों को इलेक्ट्रिकल मरम्मत करने की अनुमति देना, सी है गीले क्षेत्र में ग्राउंड फॉल्ट सर्किट इंटरप्टर की स्थापना करना, और डी है संवेदनशील इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरणों के लिए सर्ज प्रोटेक्टर का उपयोग करना। अभ्यास नहीं है पूछा है, तो नुकसान के लिए इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिकल कार्ड की नियमित जांच करना, जांच करना तो सही है, ये तो अभ्यास है ही। गति छात्रों को इलेक्ट्रॉनिक मरम्मत करने की अनुमति देना, छात्रों को कैसे मरम्मत ये तो नहीं है, छात्र थोड़े नहीं मरम्मत करेंगे। गीले क्षेत्र में ग्राउंड फॉल्ट सर्किट की स्थापना करना ये गलत है।
अब संवेदनशीलता इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरणों के लिए प्रोटेक्टर का उपयोग करना यह सही है, तो ए भी सही है और डी भी सही है, दोनों सही है। बी और सी गलत है और गलत ही पूछा है, गलत ही पूछा है, तो बी और दो सी दोनों में कौन ज़्यादा गलत है? तो ज़्यादा गलत है कि छात्रों को मरम्मत करने के लिए कहेंगे, तो ये सबसे ज़्यादा गलत है। छात्रों को आप नहीं कहेंगे कि तुम बिजली की मरम्मत करो। निम्नलिखित में से कौन सा एक व्यापक स्कूल सुरक्षा योजना का प्राथमिक घटक नहीं है? नियमित संरचनात्मक निरीक्षण, आपातकालीन प्रतिक्रिया प्रशिक्षण, इंटरनेट साइबर सुरक्षा उपाय और खेल उपकरणों की उपलब्धता। व्यापक स्कूल सुरक्षा योजना का प्राथमिक घटक नहीं है। नियमित संरचनात्मक निरीक्षण ये तो है, आपातकालीन प्रतिक्रिया प्रशिक्षण, प्रशिक्षण देना है, अच्छी बात है। इंटरनेट साइबर सुरक्षा के उपाय बताना यह भी अच्छी बात है, लेकिन खेल उपकरणों की उपलब्धता ये भी अच्छी बात है। एक व्यापक स्कूल सुरक्षा योजना, व्यापक स्कूल सुरक्षा योजना, खेल उपकरणों की उपलब्धता का सुरक्षा से कोई मतलब है नहीं, है सभी सही, लेकिन सुरक्षा योजना पूछा है तो सुरक्षा से कोई मतलब है नहीं खेल उपकरणों का, तो खेल उपकरणों वाला ही सही आंसर होगा। बाकी सबका सुरक्षा से मतलब है, इंटरनेट साइबर का भी मतलब है, आपातकालीन प्रतिक्रिया प्रशिक्षण का भी मतलब है और नियमित संरचनात्मक निरीक्षण का भी, सबका सुरक्षा से लेना देना है। हॉस्टल के वार्षिक आयोजन के दौरान आप देखते हैं कि सुबह, सॉरी, हॉस्टल के वार्षिक आयोजन के दौरान आप देखते हैं कि कुछ छात्र शराब पी रहे हैं। आप इस परिस्थिति का सामना कैसे करेंगे? ऑप्शन ए है छात्रों से बातचीत किए बिना तुरंत प्रधानाध्यापक को सूचित करें। बी है छात्रों को धीरे से अलग ले जाएँ और जोखिम और नियमों के बारे में उन्हें परामर्श दें। सी है शराब जब्त करें और दूसरों को चेतावनी देने के लिए एक सार्वजनिक घोषणा करें। डी है इन्वेंट की सुरक्षा से छात्रों को स्थल से हटाने के लिए कहें। तो सही ऑप्शन यही होगा कि छात्रों को धीरे से अलग ले जाएँ कि भैया चलो इधर आओ, और जोखिम और नियमों के बारे में उन्हें परामर्श दें, किसका जोखिम क्या है, तुम्हारा लीवर खराब हो जाएगा, तुम्हारा ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ये बुरी आदत है, तो इस प्रकार से उन्हें समझाएँ अलग करके, यही सही होगा। बातचीत बिना किए ही तुरंत उसको प्रधान सूचित करना ये अच्छी बात नहीं है। शराब जब्त कर लें, जब्त करके खुद थोड़े नहीं पिएंगे। इन्वेंट की सुरक्षा से बात छात्रों को अलग से हटाने के लिए कहें, ये भी गलत है। रात में हॉस्टल की राहदारी में तहकीक करते समय आप एक छात्र को कॉरिडोर में रोते हुए देखते हैं, आपकी पहली प्रतिक्रिया क्या है? देर रात आपने कमरों से बाहर होने के लिए छात्र को फटकारें, छात्र को फटकार लगाएँ कि आप कमरे से बाहर क्यों गए। अरे पहले जांच जान तो लो कि मजबूरी क्या है छात्र की? बी है, छात्र से पूछें कि उन्हें क्या सहायता या बातचीत के लिए किसी की ज़रूरत है, ये सही है। कर्फ्यू तोड़ने के लिए स्कूल प्रशासन को छात्र की सूचना दें, ये गलत है। छात्र की अनदेखी अनदेखी कर, छात्र की अनदेखी करें और अपनी पहरा जारी रखें। छात्र की अनदेखी कैसे करेंगे? छात्र के लिए ही आपके पहरा है तो अनदेखी कैसे करेंगे? छात्र से पूछें कि क्या उन्हें कोई सहायता की जरूरत है और बातचीत करने के, बातचीत के लिए किसी की जरूरत है क्या, क्यों समस्या में है, क्यों रो रहा है, इसके बारे में पूछें। स्वच्छता प्रतिबंध, स्वच्छता प्रबंध की किस पद्धति में छात्रों को स्वच्छता प्रथाओं के बारे में शिक्षित करना और जिम्मेदार व्यवहार को बढ़ावा देना शामिल है? ऑप्शन ए है स्वच्छता, बी प्रतिबंध, सी अलगाव और डी स्वच्छता और जागरूकता। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन यही होगा, स्वच्छता और जागरूकता। बाकी सभी सही हैं, लेकिन स्वच्छता और जागरूकता सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा। आप छात्रावास के वार्डन हैं और छात्रावास के बाथरूमों की सफाई के बारे में छात्रों की ओर से लगातार शिकायतें आ रही हैं। इस समस्या का समाधान के लिए आपको क्या करना चाहिए? ऑप्शन ए है शिकायतों पर ध्यान न दें क्योंकि छात्र अक्सर अपनी चिंताओं को बढ़ा चढ़ाकर बताते हैं। बी है बाथरूमों की नियमित सफाई और रखरखाव के लिए समर्पित स्टाफ सदस्य नियुक्त करें। सी है छात्रों के साथ उनकी चिंताओं पर चर्चा करने के लिए एक बैठक आयोजित करें और उन्हें सफाई की आपूर्ति प्रदान करें। डी है अनुशासन के रूप में विद्यार्थियों का कार्यभार बढ़ाएं। तो सबसे अच्छा विकल्प है बी, बाथरूमों की नियमित सफाई और रख रखाव के लिए एक समर्पित स्टाफ सदस्य नियुक्त कर दें ताकि सफाई हो पाए। शिकायतों पर ध्यान ना दें, ये तो गलत बात है। छात्रों के साथ उनकी चिंताओं पर चर्चा करने के लिए एक बैठक आयोजित करें और हर चीज़ के लिए बैठक ही आयोजित नहीं करेंगे। अनुशासन के रूप में विद्यार्थियों का कार्यभार बढ़ाएं। कार्यभार बढ़ाएं क्यों? कार्यभार घटाने की बात होती तो एक बार सोचा भी जाता। जब किसी छात्रावास में बड़ी संख्या में छात्रों के लिए भोजन सेवा की बात आती है तो प्राथमिक क्या, प्राथमिकता क्या होनी चाहिए? भोजन सेवा की जब बात आती है तो प्राथमिकता क्या होनी चाहिए? कई विकल्पों के साथ एक व्यापक मेनू की पेशकश, कुशल एवं स्वच्छ भोजन तैयारी सुनिश्चित करना, भीड़ भाड़ का कम कम करने के लिए भोजन का समय सीमित करना और भोजन सेवा की आवृत्ति कम करना। कई विकल्पों के साथ एक व्यापक मेनू पेशकश करना, ये कोई खास बढ़िया तो है नहीं। भीड़ भाड़ कम करने के लिए भोजन का समय सीमित करना, भोजन का समय सीमित करेंगे, दस मिनट का करेंगे, दस मिनट भोजन कोई नहीं कर पाए तो, तो ऐसा भी नहीं करेंगे। भोजन सेवा की आवृत्ति कम करना, यानी कि चार बार भोजन देना है, आप दो ही बार देंगे भर दिन में तो बच्चा भूखा मरेगा क्या? तो सही आंसर होगा कुशल एवं स्वच्छ भोजन तैयारी सुनिश्चित करना।
सामान्य क्षेत्रों के अलावा, सामान्य क्षेत्रों के अलावा छात्रावास के किन क्षेत्रों में साफ़ सफ़ाई और स्वच्छता को प्राथमिकता दी जानी चाहिए? ऑप्शन ए है, स्वच्छता प्रयासों का एकमात्र फोकस सामान्य क्षेत्र होना चाहिए। बी है, शयन कक्ष और व्यक्तिगत छात्र स्थान भी बनाए रखा जाना चाहिए। सी है, सफ़ाई छात्रावास के बाहरी और आसपास तक ही सीमित होनी चाहिए। डी है, सफ़ाई मुख्य रूप से प्रशासनिक कार्यालय पर केंद्रित होनी चाहिए। स्वच्छता सफ़ाई का प्राथमिकता, शयन कक्ष और व्यक्तिगत छात्र स्थान, शयन कक्ष और व्यक्तिगत छात्र स्थान भी बनाए रखा जाना चाहिए। यही सबसे महत्वपूर्ण है। बाकी सब स्वच्छता तो हर जगह होनी चाहिए, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण यही है कि व्यक्ति का, बच्चों का जहाँ शयन कक्ष है और व्यक्तिगत छात्र का स्थान जो है वो उस वहाँ सुरक्षा सबसे पहले होनी चाहिए, वो महत्वपूर्ण है। हॉस्टल प्रबंधन गोपनीयता और सामाजिक अंतरक्रिया के बीच संतुलन कायम करने के लिए क्या दृष्टिकोण अपना सकता है? ऑप्शन ए है सामाजिक समारोहों पर कठोर कर्फ्यू प्रतिबंध लागू करें। बी है सामाजिक अंतरक्रिया के लिए सामुदायिक स्थान प्रदान करें, जबकि व्यक्तिगत कमरे जैसे निजी स्थान सुनिश्चित करें। सी है गोपनीयता बढ़ाने के लिए छात्रों को लिंग और आयु वर्ग के अनुसार पूरी तरह से अलग करें। तो हॉस्टल प्रबंध गोपनीयता और सामाजिक अंतरक्रिया, गोपनीयता और सामाजिक अंतरक्रिया के बीच संतुलन कायम करना है। इसमें एक दृष्टिकोण पूछा है तो सामाजिक अंतरक्रिया के लिए समुदाय सामुदायिक स्थान प्रदान करना, क्योंकि सामुदायिक अंतरक्रिया पूछा है, सामाजिक अंतरक्रिया का मतलब सामुदायिक अंतरक्रिया, तो सबसे अच्छा ये ऑप्शन यही होगा। कर्फ्यू लगा देना ये तो कोई बात नहीं है, गलत है। गोपनीयता बढ़ाने के लिए छात्रों को लिंग और आयु के अनुसार पूरी तरह से अलग, पूरी तरह से तो अलग नहीं कर सकते, अलग रख ज़रूर सकते हैं, लेकिन पूरी तरह से अलग क्यों करेंगे, बात भी नहीं करने देंगे, नैन मटक्का भी नहीं करने देंगे तो फिर क्या फायदा है। हॉस्टल में किस प्रकार का विभाजन लागू किया जा सकता है जो छात्रों की अकादमिक सफलता का समर्थन हो? ऑप्शन ए है लिंग आधारित विभाजन, बी है उम्र आधारित विभाजन, सी है अध्ययन वर्ष आधारित विभाजन और डी है सहपाठ्य रुचि आधारित विभाजन। हॉस्टल में किस प्रकार का विभाजन लागू किया जा सकता है जो छात्रों की अकादमिक सफलता का समर्थन करता हो? अकादमिक सफलता का समर्थन अध्ययन के आधारित, अध्ययन वर्ष आधारित विभाजन होना चाहिए कि कौन किस वर्ष में अध्ययन कर रहा है इत्यादि, क्योंकि आधार सभी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, लेकिन ये पूछा है अकादमिक सफलता का समर्थन करने में कौन सा महत्वपूर्ण है, तो ये महत्वपूर्ण है अध्ययन वर्ष आधारित विभाजन।
हॉस्टल में पुरुष और महिला छात्रों के अलगाव का नकारात्मक प्रभाव क्या हो सकता है? ऑप्शन ए है, यह एक प्रतिस्पर्धी अकादमिक वातावरण को बढ़ावा देता है। बी है, यह छात्रों के लिए विपरीत लिंग के साथ अंतर व्यक्तिगत कौशल विकसित करने के अवसर को सीमित करता है। सी है, यह सभी छात्रों के लिए गोपनीयता बढ़ाता है। और डी है, यह संसाधन प्रबंधन में सुधार करता है। सही ऑप्शन ये होगा, यह छात्रों के लिए विपरीत लिंग के साथ अंतर व्यक्तिगत कौशल विकसित करने के अवसर को सीमित करता है। अगर हॉस्टल में पुरुष और महिला के अलगाव का अलगाव कर देंगे तो इसका नकारात्मक प्रभाव यही होगा कि छात्रों के विपरीत लिंग से अंतर कौशल विकसित के अवसर को सीमित करेगा। बाकी प्रभाव तो बहुत होंगे, लेकिन ये सबसे प्रभावी होगा। बाकी इसके पॉजिटिव फैक्ट भी है, निगेटिव फैक्ट भी है। हॉस्टल में परीक्षण की अवधि के दौरान व्याकुलता को कम करने के लिए, परीक्षण की अवधि के दौरान व्याकुलता को कम करने के लिए किस प्रकार का विभाजन लाभदायक हो सकता है? ऑप्शन ए है अकादमिक विभाजन, विभाग के अनुसार विभाजन। बी है नींद के कार्यक्रम के अनुसार विभाजन। सी है मनोरंजन की आदतों के अनुसार विभाजन। और डी है शोर सहनशीलता स्तर के अनुसार विभाजन। परीक्षा की अवधि के दौरान व्याकुलता को कम करने के लिए किस प्रकार का विभाजन लाभदायक हो सकता है? तो मनोरंजन की आदतों के अनुसार विभाजन क्या हो सकता है क्या? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है। नींद के कार्यक्रम के अनुसार विभाजन हो सकता है क्या? नींद से क्या सुलाएंगे क्या वहां पर? ये भी गलत है, ये भी गलत है। अकादमिक विभाग के अनुसार विभाजन, ये भी गलत है। तो शोर सहनशीलता स्तर के अनुसार विभाजन ये परीक्षा की अवधि के दौरान अधिक लाभप्रद हो सकता है। छात्रावास परिसर में स्वच्छता सुनिश्चित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी कार्यवाही महत्वपूर्ण है? स्वच्छता सुनिश्चित करने के लिए कौन सी कार्यवाही महत्वपूर्ण है? ऑप्शन ए है स्वयं सफाई करने के लिए छात्रों पर निर्भर रहना। छात्र ही सफाई करेंगे क्या? ऐसा तो है नहीं कि छात्र ही सफाई करें। मासिक वाहन सफाई सत्र आयोजित करना, कुछ ये तक सी है। बाहरी सफाई सेवा को किराए पर लेना और जिम्मेदारी को आउटसोर्स करना। बाहरी को किराए पर क्यों लेंगे, स्टाफ कहाँ गया? सख्त नियम लागू करना और छात्रों या कर्मचारियों को सफाई कर्तव्य सौंपना। सफाई कर्तव्य सौंपना तो अच्छी बात है, लेकिन सख्त नियम लागू करना ये सफाई करने के लिए ठीक है, लेकिन सख्त नियम उतना ला, लागू करना अच्छी बात नहीं है। लेकिन मासिक वाहन सफाई मासिक करेंगे तो जब बहुत ज़्यादा विलंब होगा, दैनिक करना चाहिए सफाई आयोजित, या साप्ताहिक करना है सफाई, रोज सफाई करें, आयोजित सफाई करें, तो ये सही थोड़ा सा गलत बता रहा है, यानी कि सख्त नियम कहीं भी आता है थोड़ा सा नेगेटिव इम्पैक्ट देता है, लेकिन इससे अच्छा विकल्प यहाँ कोई है नहीं, तो यही विकल्प को सही मानना पड़ेगा।
बाह्यिकी प्रवृत्तियों के आधार पर छात्रों को पृथक करना समस्यापूर्ण क्यों हो सकता है? ऑप्शन ए है, यह संवाद की विविधता को सीमित कर सकता है। बी है, यह सुनिश्चित करने करेगा कि छात्र केवल अपनी प्रवृत्तियों पर ध्यान केंद्रित करें। सी है, यह एक सामंजस्यपूर्ण पर्यावरण सुनिश्चित करता है। और डी, यह विविध प्रवृत्तियों के आधार पर संघर्ष को कम करता है। बाह्यिकी प्रवृत्तियों के आधार पर छात्रों को पृथक समस्यापूर्ण क्या हो सकता है? यह संवाद की विविधता को सीमित कर सकता है, सही है, सीमित कर सकता है। यह सुनिश्चित करेगा कि छात्र केवल अपनी प्रवृत्तियों पर ध्यान केंद्रित करें, नहीं, ऐसा तो कुछ है नहीं। समस्यापूर्ण है तो अपनी प्रवृत्तियों पर ध्यान कैसे केंद्रित करेगा? यह एक सामंजस्यपूर्ण पर्यावरण सुनिश्चित करता है, सामंजस्यपूर्ण पर्यावरण पर सुनिश्चित नहीं करेगा। यह विविध प्रवृत्तियों के आधार पर संघर्ष को कम, संघर्ष को कम कैसे करेगा? खुद ही बेचारा परेशान है तो। तो सही आंसर होगा यह संवाद की विविधता को सीमित करता है। लिंग तटस्थ हॉस्टल छात्रों के बीच सामाजिक गतिशीलता पर कैसे प्रभावित कर सकते हैं? ऑप्शन ए है, यह छात्रों के बीच समग्र समाज को कम कर देता है। बी है, यह लिंगों के बीच बेहतर समझ और सम्मान को बढ़ावा दे सकता है। सी है, यह छात्रों को किसी भी संपर्क में जुड़ने से रोकेगा। और डी है, यह अनुशासन की बढ़ती हुई जागरूकता की ओर इशारा करेगा। लिंग तटस्थता, यह छात्रों के बीच समग्र समाज को कम कर देगा। समग्र समाज को तो कम नहीं करेगा, हाँ कुछ समाजों को कम जरूर करेगा लेकिन समग्र को नहीं करेगा। यह लिंगों के बीच बेहतर समझ और सम्मान को बढ़ावा दे सकता है, यह दे सकता है लिंगों के बीच। यह छात्रों को किसी भी संपर्क में जुड़ने से रोकेगा, किसी भी संपर्क में नहीं रोक सकता है। यह अनुशासन, यह अनुशासन की बढ़ती हुई जागरूकता जरूरत की ओर इशारा करेगा। अनुशासन की ओर बढ़ती हुई जरूरत कोई मतलब यहाँ है नहीं। तो ऑप्शन बी ही सबसे सही विकल्प है यहाँ पर। नेक्स्ट है, सांस्कृतिक या भाषिक पृष्ठभूमियों के आधार पर छात्रों को पृथक करते समय निम्नलिखित में से किस विचार को सबसे अधिक महत्वपूर्ण माना जाता है? ऑप्शन ए है, एक ही प्रदेश के छात्रों को आसपास के कमरों में रखना। बी है, सांस्कृतिक अंतरक्रिया वालियों को बढ़ावा देने के लिए मिश्रण सुनिश्चित करना। सी है, एक विशेष संस्कृति की लोकप्रियता के आधार पर कमरों का आवंटन करना। और डी है, भाषा दक्षता परीक्षणों के आधार पर छात्रों को कमरों में रखना। सांस्कृतिक या भाषिक पृष्ठभूमि के आधार पर छात्रों को पृथक करते समय निम्नलिखित में से क्या विचार रखना चाहिए? तो बी सबसे अच्छा उपाय है, सांस्कृतिक अंतर क्रियावलियों को बढ़ावा देने के लिए मिश्रण सुनिश्चित करना। एक ही प्रदेश के छात्रों का आसपास कमरों में रखना, ऐसा कोई तो फिर सामाजिक विकास नहीं होगा। एक ही जगह रखेंगे दूसरे से कोई कंटेक्ट नहीं होगा। तो एक विशेष संस्कृति की लोकप्रियता के आधार पर कमरों का नहीं, किसी विशेष संस्कृति को बढ़ावा देने कोई मतलब नहीं है, सभी संस्कृतियों को समान रूप से बढ़ावा देना है। भाषा दक्षता परीक्षण के आधार पर छात्रों को कमरों में रखना, भाषा की दक्षता के आधार पर नहीं रख सकते हैं।
एक अलग सांस्कृतिक पृष्ठभूमि से एक छात्र पृथक्कृत महसूस करता है। एक अलग सांस्कृतिक पृष्ठभूमि से एक छात्र पृथक्कृत महसूस करता है और दावा करता है कि अन्य समावेशी नहीं है, अन्य समावेशी नहीं है। आप स्थिति को कैसे संबोधित करेंगे? ये है छात्र को बेहतर एकीकरण के लिए अधिकांश संस्कृति को समझने का सुझाव देंगे। बी है समझ और समावेशिता को बढ़ावा देने के लिए सांस्कृतिक जागरूकता सत्र आयोजित करेंगे। और सी है छात्र से हॉस्टल के बाहर दोस्त ढूंढने का सुझाव देंगे। ये तीन ही ऑप्शन है इसमें। हॉस्टल के बाहर दोस्त ढूंढने का सुझाव तो अच्छा बात नहीं है। छात्र को बेहतर एकीकरण के लिए अधिकांश संस्कृति को समझने का सुझाव देंगे। बेहतर एकीकरण के लिए अधिकांश संस्कृति संस्कृति को समझना एक अच्छी बात है। बी को देख लेते हैं। समझ और समावेशिता को बढ़ावा देने के लिए सांस्कृतिक जागरूकता का सत्र आयोजित करें, ये सही है, तो यही ऑप्शन सही हो जाएगा। ये भी सही है, लेकिन सबसे ऑप्शन बी सही है। हॉस्टल में पुरुष और महिला छात्रों के अलगाव का संभावित लाभ क्या हो सकता है? ऑप्शन ए है इससे विकर्षण कम हो सकते हैं और बातों को उनकी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित करने में मदद मिल सकती है। बी है इससे समान लिंग के छात्रों के बीच सामाजिक अंतरक्रिया बढ़ सकती है। सी है यह सुनिश्चित करता है कि विपरीत लिंग के छात्र कभी नहीं आपस में बातचीत नहीं कर सकते। और डी है इससे हॉस्टल गतिविधियों के प्रबंधन को सरल बनाया जा सकता है। इससे विकर्षण कम हो सकते हैं। अगर हॉस्टल में पुरुष और महिला छात्रों के अलगाव का संभावित लाभ पूछा तो इससे विकर्षण कम हो सकते हैं और बातों को उनकी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित किया जा सकता है, करने में मदद मिल सकती है। विकर्षण कम होगा तो पढ़ाई पर ध्यान तो केंद्रित होगा ही, वरना तो फिर उसी में लगे रह जाएंगे। विशेष आवश्यकता वाले छात्रों के पृथक्करण पर विचार करते समय मार्गदर्शक सिद्धांत क्या होना चाहिए? ऑप्शन ए है नियमित शयन गृह में शामिल करना, बी है विकलांगता की गंभीरता के आधार पर अलगाव, सी है सभी छात्रावासों में समान प्रतिनिधित्व और डी है व्यक्तिगत मूल्यांकन और समर्थन। तो व्यक्तिगत और मूल्यांकन और समर्थन ये सबसे महत्वपूर्ण है, ये सबसे महत्वपूर्ण मार्गदर्शक सिद्धांत है। व्यक्तिगत छात्रावास में शैक्षणिक वर्ष द्वारा छात्रों को पृथक करने के लिए एकमात्र एक मान्य कारण होगा। ऑप्शन ए है वरीय छात्र जूनियर छात्रों को सता सकते हैं। बी है सुनिश्चित करने के लिए कि एक ही शैक्षणिक वर्ष के छात्र जुड़ते हैं और प्रभावी तरीके से सहयोग करते हैं। सी है जूनियर छात्र आमतौर पर अधिक अनुशासित होते हैं। डी है वरीय छात्रों को जूनियर्स की तुलना में अधिक सुविधाएं और विशेषाधिकार की जरूरत होती है।
छात्रावास में शैक्षणिक वर्ष द्वारा छात्रों को पृथक करने के लिए एक मान्य कारण मान्य कारण क्या होगा? वरीय छात्र जूनियर छात्रों को सता सकते हैं, ऐसा कोई ज़रूरी थोड़े नहीं सता सकते हैं, हो सकता है सहयोग भी करें। सुनिश्चित करने के लिए कि एक ही शैक्षणिक वर्ष के छात्र जुड़ते हैं और प्रभावी तरीके से सहयोग करते हैं। जब एक ही वर्ष के होंगे, एक ही क्लास में होंगे तो एक दूसरे का सहयोग कर पाएँगे। सी है जूनियर छात्र आमतौर पर अधिक अनुशासित होते हैं, ऐसा कोई गारंटी नहीं है, सीनियर बेकार नहीं होते हैं। वरीय छात्रों को जूनियर्स की तुलना में अधिक सुविधाएँ और विशेषाधिकार की ज़रूरत होती है, कोई ज़रूरत नहीं होती है, सबको समान ज़रूरत होती है। तो बी सबसे सही आंसर होगा। शैक्षणिक विचारों के अलावा छात्रों को पाठ्येतर गतिविधियों या परियोजनाओं के लिए अलग करते समय किन अन्य कारकों को ध्यान में रखा जाना चाहिए? ऑप्शन ए है लिंग और उम्र, बी है ऊंचाई और वज़न, सी बालों का रंग और आँखों का रंग, और डी है राशि चिन्ह। शैक्षणिक विचार के अलावा छात्रों को पाठ्येतर गतिविधियों या परियोजनाओं के लिए अलग करते समय अन्य कारक क्या विचार में ध्यान में रखा जाना चाहिए? लिंग और उम्र को तो ध्यान में रखा जाना चाहिए, सही बात है। ऊंचाई और वज़न से कोई मतलब है नहीं, ऊंचाई और वज़न से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बालों का रंग कैसा और आँखों का रंग कैसा, इससे कोई मतलब क्या है? राशि चिन्ह से तो विशेष कोई मतलब नहीं है। तो लिंग और उम्र, यही सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, सीमित संसाधनों वाले emrs छात्रावास में छात्रों को कमरों या शयन गृहों में अलग करने के लिए किस सिद्धांत का मार्गदर्शन करना चाहिए? ऑप्शन ए है निष्पक्षता सुनिश्चित करने के लिए यादृच्छिक असाइनमेंट, बी है वरिष्ठता के आधार पर आवंटन, सी है लॉटरी प्रणाली का उपयोग करना, और डी है संसाधनों का समान वितरण। तो संसाधनों का समान वितरण सबसे महत्वपूर्ण है। संसाधनों का समान रूप से वितरण करें कि कोई भेदभाव न करें। सकारात्मक शिक्षण वातावरण को बढ़ावा देने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत एक आवासीय विद्यालय में छात्रों के अलगाव का मार्गदर्शन करना चाहिए? ऑप्शन ए है विविधता को बढ़ावा देने के लिए यादृच्छिक असाइनमेंट, बी है केवल शैक्षणिक प्रदर्शन के आधार पर समूहीकरण, सी है सांस्कृतिक, सामाजिक और शैक्षणिक कारकों पर विचार, डी है छात्रों को वर्णानुक्रम में छात्रावास में नियुक्त करना चाहिए। सकारात्मक शिक्षण वातावरण को बढ़ावा देने के लिए कौन सा सिद्धांत आवासीय विद्यालय में छात्रों के अलगाव का मार्गदर्शन करना चाहिए?
सांस्कृतिक, सामाजिक और शैक्षणिक कारकों पर विचार किया जाना चाहिए, सही है, क्योंकि इसी के बारे में पूछ रहा है। छात्रों को वर्ण, वर्णानुक्रम में छात्रावास, वर्णानुक्रम में नहीं बदल, वर्णानुक्रम का मतलब कि किसी का नाम अजय है, किसी का नाम विजय है, तो आज ए पहले आता है, वी बाद में आता है, तो ए को पहले वरीयता आता है, तो ऐसा तो कुछ नहीं होना चाहिए। केवल शैक्षणिक प्रदर्शन के आधार पर, केवल शैक्षणिक प्रदर्शन के आधार पर भी नहीं किया सकता है। विविधता को बढ़ावा देने के लिए यादृच्छिक, यादृच्छिक मतलब रैंडम को कोई मतलब है नहीं, रैंडम का तो किसी को उठाकर कुछ भी दे दो, ऐसा कोई मतलब तो है नहीं। किस रिकॉर्ड प्रबंधन पद्धति में छात्रों की जानकारी संग्रहित करने के लिए भौतिक फाइलें, दस्तावेज और रजिस्टर रखना शामिल है? ऑप्शन ए है मैनुअल रिकॉर्ड कीपिंग, बी है क्लाउड आधारित रिकॉर्ड कीपिंग, सी है बायोमेट्रिक रिकॉर्ड कीपिंग और डी है F I D, R F I D यानी कि रेडियो फ्रीक्वेंसी पहचान रिकॉर्ड प्रबंधन। किसमें जरूरी है? मैनुअल रिकॉर्ड कीपिंग में जरूरी है, भौतिक फाइलें, दस्तावेज इत्यादि। बाकी क्लाउड में तो कोई जरूरत ही नहीं है रजिस्टर वजिस्टर की, भौतिक फाइलों की। बायोमेट्रिक में जरूरत नहीं है, इसमें भी जरूरत नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा आमतौर पर emrs छात्रावास में छात्र के रिकॉर्ड का हिस्सा नहीं है? ऑप्शन ए है आपातकालीन संपर्क जानकारी, बी है चिकित्सा इतिहास, सी है सोशल मीडिया पासवर्ड और डी है शैक्षणिक प्रदर्शन। किसी का सोशल मीडिया का, फेसबुक का और ट्विटर का पासवर्ड थोड़े नहीं आप रखेंगे, तो ये नहीं है। चिकित्सा आपात स्थिति या प्राकृतिक आपदाओं जैसे आपातकालीन स्थितियों में छात्र रिकॉर्ड क्या भूमिका निभाते हैं? ऑप्शन ए है ऐसी स्थितियों में छात्र रिकॉर्ड अप्रासंगिक है। बी है छात्र रिकॉर्ड उन छात्रों की पहचान करने में मदद कर सकते हैं जिन्हें सहायता की आवश्यकता है और प्रासंगिक चिकित्सा जानकारी प्रदान करते हैं। सी है छात्र रिकॉर्ड का उपयोग केवल अनुशासनात्मक उद्देश्यों के लिए किया जाता है। और डी है सहायता के लिए छात्रों के दोस्तों से संपर्क करने के लिए छात्र रिकॉर्ड का उपयोग किया जा सकता है। चिकित्सा आपात स्थिति या प्राकृतिक आपदाओं जैसी आपातकालीन स्थितियों में छात्रों का रिकॉर्ड, ऐसी स्थितियों में छात्र रिकॉर्ड अप्रासंगिक, अप्रासंगिक तो नहीं हो सकता। छात्र रिकॉर्ड रखना अप्रासंगिक क्यों हो सकता है? छात्र रिकॉर्ड उन छात्रों की पहचान करने में मदद कर सकते हैं जिन्हें सहायता की आवश्यकता है आप और प्रासंगिक चिकित्सा जानकारी प्रदान करते हैं। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि उनके पास history होगी ना, पहले उनका कौन सी बीमारी थी, कौन की क्या था इत्यादि कुछ भी, उन्हें सबकी history होगी। जब history होगी तो उन्हें ये प्रासंगिक बनाएंगे। है छात्र रिकॉर्ड का उपयोग केवल अनुशासनात्मक उद्देश्य, केवल अनुशासनात्मक उद्देश्य के लिए थोड़ा होता नहीं है, चिकित्सा उद्देश्यों के लिए भी होता है, बाकी सब उद्देश्य के लिए भी होता है। सहायता के लिए छात्रों के दोस्तों से संपर्क करने के लिए छात्र रिकॉर्ड का उपयोग किया जा सकता है। छात्रों के दोस्तों संपर्क करने से क्या मतलब है? अभी Video से अच्छा लगा है तो शेयर करिए, अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाइए। चैनल को सब्सक्राइब अभी नहीं किया है तो आपने कर लीजिए और बस धन्यवाद।